Okay, so thanks a lot Abhijit for accepting my invitation. मैं आपका बहुत बड़ा fan हूँ, honestly speaking, जब मैंने channel start करा था, उसी time की जो मेरी journey थी, जिन लोगों के साथ, अगर मेरे को किसी भी content पर research कर ली है, तो मैं आपके channel को, आपके inputs को, मैं बहुत जादे importance देता था, and I am very honest with that. तो मैं आपके channel के साथ, एक मेरा emotional connect है, क्योंकि तब मेरी journey भी कुछ start हो रही थी, तो इस दुरान से मेरा आप से था, कुछ एक kind of attraction बोर लीजिए, और आपके जो concept है, जो आपका take है, वो logical भी है, insightful है, उसमें research है, तो जिसकी बज़े से, और बस एक random में मुझे था, कि मुझे community के साथ एक हिस्सा बनना चीए, और लोगों की findings, practical findings क्या है, उन तक पहुचना चीए, तो सबसे पहला ना, आप ही का था, जो मेरे भीहान में था, मैंने आपको, मतलब I messaged you, आपने response करा, और finally आज हम लोग मंजबे साथ हैं, बहुत बहुत धन्यवाद, और बाकी ऐसा नहीं है, क्योंकि हमने जो है, मेरा विशाय जोतिश का जरूर रहा है, पर हमारी दिल्चस्पी हस्त रेखा विज्ञान में बहुत रही, अखास तोर से शुरुवाती दिनों में, तो उसमें जो है, जब हमने अपना चैनल शुरू किया था, तलबाग उसी के आसपास आपका चैनल हमने देखा, और उसमें एक खास बात हमने जो आपके गवर करीब हो ये, कि आप थोड़ा जो है, जो है, जो है, आपको इसके बात सबसे पहले एक खम राउंड रखते हैं, कि आपकी, जब मैं इंटोर्ड़क्शन गोलता हूँ, जर्णी बोलता हूँ, उसमें आप कहीं से भी कुछ भी अपने आपारे पर बतावाब बतावाब बतावाशना, कि जिसे कुछ एक शॉट में हमें आपके बारे में पता चली कि आप कौन है, कुछ देखे, मेरे को आपका नाम भी लिंक से पता चला, मेरे को एस्टोर्ड़िफाय से और मैं आपको आइडेंटिफाय करता था, बागी मेरे को कुछ ही नहीं पता, तो अगर हमारे जो मुझे रखते हैं आपको आपको इंक्लूट केना आपके बारे में बताईगे, साधारण मनुष्य हैं और क्या कहेंगे बाकी जो है मेरा एक मैं अगर अपने आपको देखूँ एक शब्दो में तो आई ट्रीट माइसेल्फ ऐसा लर्नर, मुझे अभी भी मेरा जिग्यासा बहुत रहती है कई विश्यों में जो जोतिश नहीं हमारी व्यक्तिगत जिग्यासा बहुत सारे विश्यों में है पढ़ते हैं पीछे आप किताबों का ढेर देख रहे हैं इसके अलावा भी बहुत सारे कपने और किताबे हैं तो इसमें जोतिश दर्शन शास्त्र रहें इस्टन फिलोसफी वेस्टन फिलोसफी ऐस्टरी पॉलिटिकल साइनस लिटरेचर लेखन का शौक है तो बहुत सारा मतलब हमारा काफी पढ़ाई लिखाई और इन सोच विचार में बहुत सारी वक्त बीता है जोतिश मेरी जीवन में आया ज में पहले से कभी कुंडली दिखाई थी या हां दिखाया था घरवाले दिखाते हैं वह अलग बात है बट उसमें हमारी जो है पहले कोई बहुत जादा इंवॉल्मेंट नहीं थी तो all of a sudden when I went to the college 17 साल तब हमारी एज थी तो अचानक से अब पलट के देखते हैं तो वह ऐसी दशाएं वगहरा थी इस वजय से बट यह कि हां कि अचानक से मेरा रुजहान पैदा हुआ और वह एक तरीके सो रुजहान नहीं था वो देरे देरे ऑप्सेशन बन गया कि I used to read a lot about astrology जी डे एन नाइट अगर हम पूरा दिन भी बिता दे तो हमें पता नहीं चलता था कि पूरा दिन बीत किया है तो बहुत सारे जो हमने उसके उपर बहुत सारी चीजे पढ़ी बहुत पूरानी पुस्तके पढ़ी आज के जो हमारे आधुनिक जोच्छी है के अन राव जाता है हम बिल्कुल रिकमेंड करेंगे कि आप इन लोगों को अवश्य पढ़िए अगर आप जोतिश के सीरियस स्टूडेंट है और आगे सीखना चाहते हैं तो जरूर पढ़ें इंशेंट क्लासिक्स तो हैं महारेशी पराशर के ब्रिहत जा तक है महारेशी वारा महीर क सरावली है सरवार चिंता मणी है लगू पराशरी है ये सब पुराने महारेशीयों के द्वारा रचित जो हैं रचनाय हैं जोतिश की पर इसके अधिरिक्त अगर आप जो हैं आधुनिक योश्यों के कारियों को पढ़ते हैं उससे आपको पता चलता है कि उन लोगों ने कि इतनी गहरी रिसर्च करी है और अब ही तक ये भी मैंने पाया इतने वर्षों में मतला जोतिश पढ़ते समझते काम करते करते हमको लगभग बारह तेरह साल से उपर हो चुके हैं और इसमें जो है बहुत सारी चीजें कुंडलियों से सीखने मिलती हैं एक होता है कि आप कि अगर वैसे कहें तो मेरी जो सिक्षा रही है वह रही है इंजीनिरिंग में तो और मैंने इंजीनिरिंग में काम भी किया है इलेक्तिकल इंजीनिरिंग बावर प्लांट ऑदिए तो फिर दीरे धीरे पर इस्थितियां जीवन में कुछ ऐसी बदल गए कि हम इस दिशा में गये पर एक बात जरूर है कि अगर मैं कहूं तो मैंने कभी जोतिश को सिर्फ एक विशय के तौर पे सीखने के तौर पे जिग्यासा के तौर पे हमेशा अपनाया था यह बात की हमने कल्पना दूर दू तक नहीं की थी कि हम कभी इसको जवसाही किस तर पे प्रोफेशन किस लेके आ जाएंगे तो अब शायद वही है हर किसी का भाग्य है प्रारब्ध है कर्म है तो वो हमारे केस में कुछ इस प्रकार घटना करम घटे व्यक्तिगत जीवन में कि हमको इस पत पर अल्टीमेटली लेके आ गए कि भाई आप जो है प्रोफेशनली भी अब इसको करना ही पड़ेगा तो हमने इसको शुरू किया और अभी भी मेरा यही अटिट्यूडे की भई देखिए इतने वर्षों बाद भी मैं इसी मुकाम पर आके कहता हूं कि अभी भी सीखनों को बहुत कुछ है अभी भी हमने कुछ नहीं सीखा जो उतिश कया कोई भी विशय आप उठ गिशाली समझ्ही कि विशय आपको इस लायक समझता है कि आप उसे जान सके इस लायक समझता है कि आप जो है उसके कुछ गहरायों में जा सके सारी गहरायो को आप शायद पोरा जीवन भी देते तो नहीं कवर कर पाएंगे कि हर बार जो है जो हम सीख रहे हैं और जीवन के अन्तिम दोर तक सीखते रहें यही प्रहाथना है. बाकि आपक्षोबि See! जो यही था तो यही था, इसके अतरिक तोर बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा दिल्चस्प इंसार नहीं है, नहीं लोगों इतनी दिल्चस्पी होगी, कि और क्या ही बताएं. जब मैं आपके औरा, आपकी एनर्जी से जब मैं तरी दूर से, मतलब मुझे रखा कि नहीं, इनके अंदर कुछ बात है, कुछ एक है जो इनका ज्यान, जो की, जिसने मुझे आपके तरफ पहुचा आ रहता है, ट्रैक्ट करा, तो यह तो मैं मालत हो कि आप अपनों को अपन जर्णी में आपने अंदर क्या पाया, वो आप से पूछू, बाकी दिखें, मेरे बारे में अभी जी अगर मैं आपको बताऊं, तो बेसिक तो देखें यह कि मैं शुरुआत से जो मेरा उप्सेशन जादा था, वो यह था कि बतब भगवान शिप से बोल लेजिए, पूज का जो टीनेज, डॉलिसेंटेज की प्रॉब्लम थी, पंडीची तो ऐसे थी कि जैसे अरगुलर, हमारे मतब की पंडीरी कुर्णी तो जानी ही जानी है, जब कुछ गर में प्रॉब्लम है, तो आस्ट्रवाजी का जो महल था है, उसी महल में परे बढ़े हैं, और सारी करते हैं, मेरा था कि मैंने अपना, मैंने कंप्यूटर साइंस में ग्राजूशन करी थी, उसकार मास्टर्स करी थी, लाइफ में पढ़ाव आया था कि जब मुझे विदेश राना था, तो मैं उस दौरान, मुझे ने उक्ता था कि भारते विद्या, वहन में जब बगल में में जब तक अपना समय नहीं आपना, तो दूर से इतना complicated science करती है कि नहीं है, कैसे कोई कुंड़ी दे के सब कुछ बिडिट कर सकता है, तो ऐसा कुछ नहीं था, तो मैं भारते विद्या हम गया था, French सीखने के लिए, तो मेरा Canada का PR का होना था, तो महां तो मुझे बता सब कि यहां पर पर पामिश्टी के ऐस्ट्रोजी कितने courses ही हो रहे है, तो मैं गया वहां पर फ्रेंच सीखने के लिए, और पामिश्टी ऐस्ट्रोजी कोर्स करते-करते-करते, यह मेरी initial, मेरी यात्रा रही, उसके बाद Canada जाने के बाद असा passion है, obsession है कि मैं Canada में भी था, पर मे कोई भी जॉब करने पड़े है, जैसा भी कहना पड़े, पर में जो मेरी priority है, इसमें knowledge acquisition की, और इसमें अपना time देनी की, मैं उसमें compromise न करूँ, साथ साथ ही मैं television का course करा, वहां पर एक movie में काम करा, और जो obsession था, वह आपस India लिया आया, और अब भी हाने के पाद मेरा कोशि बिश्पुरी यह है, कि मैं इसी में पूरी तरह के सब्में को devote करूँ, और इसी में मिरी इसमें मतलब कि जतना और detail में जा सकता हूँ, और research कर सकता हूँ, आपके जैसे मतलब और लोग जो अपनी आतने हैं, उनकी क्या learning है, क्या findings है, सब उनके साथ share करके, ताकि मुझे भ प्राटफर्म के तरह दिखता हूँ, जहां पर मैं तो जितना knowledge share कर रहा हूँ, मैं comments से भी इतना चीज़ें मेरे को भी पता चरकी, सीखने को बलती है, तो हम बहुत बड़ी बात है, यही मने कहा, क्या होता है, आपके भी जीवन में अचानक से आया, तो अचानक से ही आता ह है, तो जब जब होगा, और सिर्फ यह तो हम इस विशाय की बात कर रहे हैं, क्योंकि यह हमारे लिए passion है, आप जो लोग भी इस चीज़ को सुन रहे हैं, आप के लिए जो passion है, यह भी समझ के चलेगा कि वो कुद्रत पहले से आपको तय करती है, और आप जो भी कला है, वि से भी जिग्यासा है, passion है, कोई भी चीज़ है, they will be driven to those things, हाँ, मैं एक चीज़ दरूर कहता हूँ, हम इस माबले में हम सौभागिशाली समझते हैं खुद को, कि जो हमारे passion था, वो हमारा पेशा होते हैं, बिल्कुर बिल्कुर है, पर जो लोग, माल लीजे, आपका passion कुछ भी हो, पर आपका पेशा कुछ और है, तो हम फिर भी आपसे यह आगरे करते हैं, कि अपना passion मत छोड़िये, क्योंकि वो आपको खुशी देता है, वो जिन्दीगी में अर्थ देता है, जो शायद आपका पेशा आपको ना दे सके, तो हम यह कहेंगे कि देखे, पेशा आप उससे जुड़ करके अपने आप में आनंदित महसूस करते हैं, उसको कभी मत छोड़िये, तो I always say to people, कि भई hobbies and passion, वो आप ज़रूर परस्यों करो, भले ही पेशा कुछ और हो, तो career is separate, and if both are same, then you are a really lucky person, lucky person, मैं कभी पर पेशा हैं, जिसमें मैं आपके topics रखे हैं, जिस अपना जो हमारी findings, insights रही है, उस पर बेटे करके topic साट करते हैं, सबसे पहला topic है, जो कि एक मतलब आजकर देखिए, सनातन धर्म की इतनी, मतलब इतनी ज़ादा जो हमारे सनातन धर्म से जोले लोग हैं, अखासकर youth, वो इतनी ज़ादा aware हैं, इतनी ज़ादा मतलब धार्मि हैं, तो इस देखिए का topic है, जो सब को अपनी तरफ आकरशेद करता है, कि भई, मेरी inclination तो भई, और हमारे हिंदू धर्म में तो हरे एक देखिए उर्जा को रेप्रेसेंट करते हैं, अब जैसे होता है कि जब आप youthful हो, आपको gym जाना, आपको छी फिजीक बनाने हैं, competition करते हैं, काफी लोग हमान जी की भक्ती में लगते हैं, काफी बाद जा लाइफ में sadness, depression आती है, तो शिक जी अपने तरफे track करते हैं, जिसको विद्यार जंग करना है, उसको गड़ी जी अर्पनी तरफ आकर शेद करते हैं, तो मैंसे काफी बाद नाइम से पूछ लेंगे आप इसी की कुढले आपके सामने आती हैं, वाट इस पॉसेसी पॉलव तो गेट इन्फोर्मिशन अब इस देवता हैं, देखिए इसमें एक बात यह बहुत अच्छा प्रशन है, कंडिशन क्या है, कि देखिए, हिंदु धर्म में एक बात में पहले क्लियर करना चाहूग वो यह है कि आगर कोई व्यक्ति के मन में यह भ्रांती है, कि हिंदु धर्म में कई सारे देवी देवता हैं, यह गलत है, हिंदु धर्म सनातन धर्म ब्रह्म को मानता है, ब्रह्म एक है, एको ब्रह्म दुतियो नास्ति, ब्रह्म एक है, उसके कई रूप माने गए हैं, तो ये है कि ब्रह्म एक होगा, उसके कई सारे रूप हैं, अब रूप व्यक्ति विशेश की उपर निर्भर करते हैं, कि जिस व्यक्ति की जिस रूप के प्रती, आस्था, शरद्धा, भक्ती, भाव जुड़ जाए, वो उसमें ब्रह्म को देख सकता है, किसी की कृष्ण में हो स सकती है, किसी की हनमान जी में हो सकती है, किसी की देवी में हो सकती है, पर है ब्रह्म एक, तो ब्रह्म सनातन हमेशा यही कहेगा, कि एक ब्रह्म हैं, और उसके कई रूप हैं, तो परिस्थिती यहां पर यह रहती है, कि जब हम द्वैत में जीवित हैं, द्वैत यानि कि हम वर्ड में अपनी लाइफ लीड कर रहे हैं तो वहां पर एक पॉइंट यह कुंडली बया करती है कि आप जो है अगर एक स्वरूप जिसके प्रती नैसरगिक श्रद्धा भाव उमण सकता है तो कि देखे क्या होता है ब्रह्म को हर व्यक्ति समझ पाई ब्रह्म होता है नॉन प्योर एक्जिस्टेंस कॉंशिसनेस ब्लिस विच इस बियॉंड स्पेस टाइम और कॉजेशन तो शुद्ध सच्चिदा नंसरूप जो को एक है अनंत है अद्वयत है और देशकाल लिमित के परे है अब इस चीज को समझ पाना हर व्यक्ति के सामर्थ के परे होता है हर समा पी जाए तो उससे रिलेट कर पाना बहुत कठीन होता है कि हम प्योर कॉंशिसनेस वननेस की बात करने है जो लोग कर सकते है अलग बात है पर जो लोग नहीं कर सकते दूसरी बात होता है कि भाव उम्रे तो वो एक स्वरूप चाहिए यू नीड अ पर्टीकुलर फॉर्म टो वो फॉर्म ऑफ गॉर्म जो होता है कुंडली भी दिखाती है क्योंकि अब जैसे कुणली बता रही है कि कैसे कई लोग हमारे केसिसे जाते हैं जिसम मैं एश्टी देवतार नहीं भी पूछता हूं उनको बताते नहीं है वो खुद ही बोलते है कि भाई हमारी जो है ये भगवान कृष्ण में बहुत आस्था है, अब वो कुंडली दिखाएगी उनकी, कि इस रूप में ही क्यों आस्था है, कुई कहेगा हनवान जी में बड़ी आस्था है, उनकी कुंडली दिखाएगी, मंगल चनी का प्रभा होगा हनवान जी आएंगे, चंदर्मा और गुरु बुद्ध का एकटे प्रभा होगा, भगवान कृष्णा जाएंगे, विश्णू, तो आप ये बात रहती है कि आपको कुंडली में ये भी देखना पड़ता है, कि पहली बात तो व्यक्ति धार्मिक कितना है, हर व्यक्ति धार्मिक हो, और बहुत जादा इश्वर के प्रत ये अल्टिमेट गोल है, अपने आपको समझो, इश्वर को समझो, अखंड सत्य को समझो, यही गोल है, अब पॉइंट यह होता है कि जो इजी वे है, वो है इश्वर के प्रति भक्ति भाव पैदा करके, भई कल्यूग में सबसे आसान यही का गया है, कल्यूग यही नाम करें, ताकि आप उस तक जुड सको, तो उसके लिए कुंडली में इश्टदेवता मानेगा, अब इश्टदेवता जो होते हैं, कुंडली तो कुंडली वेरी करते हैं, अब उसमें पॉइंट यह होगा कि जो भी स्वरूप इश्टदेवता का है, वहां जो है उसकी पूज अगा पकंतिए पर अल्थीमेटली पुझा बरम की ही कर रहे हो पर उस स्वुरूप में कर रहे है तो स्वुरूप में क्या होगा एक एक तो नजनए सरगीक भक्ति पाइडा होती है दूसरा एक विश्वास पैदा होता है समय के साथ आप कितने ही तार्किक इंसान की उना और आपके पास सारे प्रश्णों के उत्तर कभी नहीं मिलेंगे तर्क से ईश्वार को समझा नहीं जा सकता एक पॉइंट पे आपको जाना ही होगा तर्क के परे तो वहां पे जो है जब तक ईश्वर स्वयम आपको मार्ग न दिखाएं कृपा न करें तब तक आप पहुच नहीं सकते तो परिस्थिती यह रहती है कि यहाँ पर यह बात कही गई कि आप जो है इस्टे देवता को जरूर उनकी पूजा पाठ करें तो condition यह रहती है कि इस्टे देवता वेरी कर गयाता है वह है पाच्वा भाव नवाव नवाव धर्म लगनपांच नव यह धर्म को है घ्यान शिक्षा बुद्धी विद्या धर्म दर्शा नाध्यात्म इश्वर गुरू यह सब इन भावों से देखे जाते हैं तो अब उसमें जो है तीनों कुंड़ियों में आप पह अभी है उससे बारवें इस्थान पे नवाम्श कुंडली में जो ग्रह प्रभाव दे रहे होंगे माली जे आपका आत्माकारक शनी है और शनी जो है नवाम्श कुंडली में मीन राशी में बैठा है तो मीन राशी से पिछला भाव बारवा इस्थान मतलब कुम्ब राशी त तो उनसे संबंदित इश्टेदेवता हो सकते हैं और अगर कोई ग्रह नहीं बैठे हैं तो कोई भाव कोई ग्रह उसको अगर देख रहा है तो उससे संबंदित हो सकते हैं और अगर ना तो कोई ग्रह बैठा हो ना ही कोई देख रहा है आपने तो बहुत चाहिए पहुत है क्योंकि आत्मा कारक होता है भाई वोग रहे जो आपके भीतर consciousness को alive रखे हुए आत्मा का मतलब क्या शुद्चेतना जिसकी बदुलत हम जीवित है तो आत्मा कौन और बारवाई स्थान क्या ध्यान समाधि तपस्या तो इश्वर का मूल तक्त्व कोन है बारवाई स्थान है तो बारवाई स्थान जो है मोक्षप्रदायक माना गया बारव से आएं कौन से कौन सा देवी देवता हमको मोक्ष के नजदीक ले जा सकता है कौन हमको वहां तक पहुचा सकता है तो यहां पर कंडिशन यह आती है कि बारवे स्थान को देखिए आत्माकारक में अगला आता है वह आपने आपका लॉजिक मेरी कुंडली में इतना अच्छा बैठ रहा है क्योंकि मेरा जो आपने आत्माकारक नगौंसा में जो से बारवा भावा है वो मेरी लगन कुडली का पाच वाप बन रहा है तो मेरे में तो फिट रहा है वो बनेगा अब मांग जो कि जितने और एक खास बात और जितने पांचवे नवे भाव और गुरू प इसको कहते हैं वह अध्यात्मिक धार्मिक जीवन केले देखा जाता कि भी ज्यान मार्ग भक्ती मार्ग राजमार्ग योग यह मतलब योग धियांवाला भ्रभक्ति मार created प्कॉन्से पथ अच्छे होंगे व्यक्ति अध्यात्मिक्ता में जा भी पाएगा नीं जा पाएग अब विम्शाम्श में Crunchymaita मैं रह्न की बना की स jij B लागन की DT Launch सब्सक्वरों की तटी से को चाहए किसी अब विंशाम्श है होता है अग विंशाम्श में Paper विंशाम्श में की थी की अगन की इद इस मानिगे एं दीती भी थीदा-धेवता का हो गया कोई केंदर में बढ़िया अपने राशी में बैड़ गया तो जो सबसे पावर्फुल रहे होगा विम्शाम्ष में नो मैंटर वोटेवर लॉल डिटे तो किसी भी भाव का स्वामी उससे फरक नहीं पड़ता अगर वो सबसे जादा ताकतवर है तो उससे संबंदि जो देवी देवता होंगे उसको जो है माना जाएगा इस्ट देवता उसको इस्ट देवता माना जाएगा तो अब इसमें क्या होता कि आप देखो कैसे पहले लगन को देखो लगन इस्ट देवता उतना नहीं बताता लगन यह बताता कि पहले attitude towards religion, spirituality and belief in God है या नहीं है विम्शाम्ष क्या बताएगा कि अच्छा चलो अगर अभी नहीं है तो क्या लेटर ओन स्टेज में आ सकता है तो विम्शाम्ष यह बताएगा कि भाई जो हमने आपको concept होला आत्मकारक से बारवें स्थान पर जा करके देखने का उससे भी हमें एक पता चलेगा कि अच्छ लग आत्म दो क्या में आप एक्यों शुरू करते तो सूर्य जो है साबसे पहले रिखाते शिव भावान शंकर तो सूर्य जो है अगर बलचाली है, जैसे जैसे मैंने पॉइंट्स बोले, चाहे नवाम्श में जो आपको रूल बताया हो, चाहे विम्शाम्श में, अगर सूर्य सबसे बलचाली अगरे बन गया, तो सूर्य से जुड़ करके देखा जाता है भगवान शंकर, तो महाशिव, तो भगवान चंकर सूर्य इसके बाद आते हैं सूर्य से एक और आते हैं वो है भगवान राम राम में होता है सूर्य वंची थे और भगवान राम के केस में क्या है कि आपको गुरू का प्रभाव देखना होगा सूर्य गुरू इखटे होंगे मालो तो फिर गुरू कौन है विष्णू गुरू है महा विष्णू तो गुरू अगर है तो गुरू में विष्णू भी होंगे और सूर्य होगे तो विष्णू का सूर्य अवदार बवान राम तो राम हो सेथे तो राम और शंकर दोनों ये सूरे से आते हैं इसके बाद आते हैं चंद्रमा चंद्रमा से कौन है चंद्रमा से पहली बाद तो शक्ति देवी देखी जाती है चंद्रमा एक फीमेल प्लैनेट है तो चंद्रमा से हम देवी देखते हो देवी में भी शांत र जाता है तो भुवनेश्वरी है इसके बाद आपका जो है चंद्रमा दिखाता है भगवान श्री कृष्ण तो भगवान श्री कृष्ण में अगर बुद्ध गुरु और चंद्रमा इखटे आ रहे हैं या इनका कोई भी connection बन रहा है तो यह है विश्णु विश्णु में कौ जो है इश्वर में या तो देवी के प्रती जाएगा या भगवान कृष्ण के स्वरूपों के प्रती जाएगा तो चंद्रमा उसको दिखाता है अब चंद्रमा के बाद अगला नंबर मंगल मंगल का आते हैं भगवान हनुमान और फिर भगवान कार्थिके है और हनुमान तो इसमें क्या होगा देवी में जैसे बगुला मुखी है मंगल मंगल संबोधित करता है बगुला मुखी जी को इसके अलावा सूर्य भी दिखाता है मातंगी अगर हम बात करेंगे देवी यो आपने इसमें अच्छा पर आप शर्तिजम और वैशनुविजम आप सारा पादर मदर एक होता है कि भाई देखो यह माना गया कि माता है और पिता है अब आपके माता पिता होते हैं आप किसी कोई चीज आपको मांगनी होती है तो आपको पता है या मम्मी इजीली दे देंगी पिता जी थोड़ा सा डाटेंगे इजीली नहीं देंगे तो आप मम्म अगर चंद्रमा में अगर हमारे पिता रूप हो गए तो भवान कृष्ण और अगर मंगल में पिता हो गए कौन रुद्र जिनका मंत्र यह ओम रुद्रा है न महां भवान कृष्ण पारवण मां को दिखा रहा है मतलब मां के भक्ति को दिखा रहा है तो वो ऐसे रूप हो दिखाएगा जो थोड़ी उग्र देविया है बग्ला मुखी मा काली चिन नमस्ता ऐसी देविया है तो इसमें ऐसा अभी जी जी ऐसे हो सकता है कि अगर हो सकता है कि उसी जातक का तो चंदर नक्षत्र पुड़ा ऐसा हो कि इसे पूर फाल्वनी है भरानी है और बागी की कयूलेशन बता रही है कि मंगल रहू का पौमे लिशे रहे है तेब हम बोज सकते कि मंगल ही आपका निकल कर रहा है लेकिन आपका चंदर नक्षत्र में झालाख सासीन करता है या शकण बहुत परिशान करते हैं कुछ देवी देवताओं की पूजा सरल है और कुछ देवी देवताओं के पूजा थोड़ी सी नियम काइदे मांगती है कि अगर आप वो नियम काईदे फॉलो नहीं करेंगे वो खास तोर से दश महाविद्याओं में दश महाविद्याओं में पूजा तभी करो जब सीरियसली कुछ कर पाऊगे अगर वो खाना पूरी फॉर्मैलिटी तरीके से करो तो बैक फायर करेंगी वो पर वो जल्दी प्रार्सना सुनने का नहीं होता है कि वो आपको टेस्ट करती किया आप कितने शुद्ध पुष्त रहे हैं कितने जो है आपका मन और शरीर दोनों से तो आगर उसमें जो है आपके इंटेंशन खराब है तो ब्यांगी करनी है यह मत सोचिएगा कि माँ प्रसन्नों करके आपके उपर किरपा कर देंगे दूसरे काहित चाह रहे हो ऐसा नहीं हो परिस्थिति यह रहती है कि यहां पे इस्ट देवता मेल और फीमेल और उसमें जो है यह देवी अब आते हैं मंगल के बाद कोने बुद्ध आते हैं तो बु एक होंगी एक होंगी दुर्गा, एक होंगी सारस्वृ तो सारस्वृ बुद्धी की देव यह है बहँआ गरएंग गयर नहीं दूसरी नहीं है तो नहां novels की बात करोगे तो हो गए बुद्ध और केथु भी बख्वान गश्कू को दिखाता है के तू भी दिखाएंग अगर मेल हो गए तो भगवान विष्णु नारायन रूप में प्योर मतलब एक्टिल विष्णु महा विष्णु रूप में फिर उसके बाद विष्णु भगवान के अलावा गणेश फिर उसके बाद आते हैं बुद्ध में आपके देवी आएंगी तो मा दुर्गा और करी कि एंगे ऩर लापे शर्लियएंगे मित कहते हैं फिर शर्लिय फिर उसके फॉत करिए हीता ने ओधिया विश्णू बाकी और कोई मेल रूप में उत्ता नहीं आएगा फीमेल में आएंगी तारा मा तारा जो है वो फीमेल में आती है अगला आता है गुरू के बाद शुक्र शुक्र में आते हैं शुक्र देखो फिर से फेमिन प्लानेट है तो आव्वियसली शुक्रम क्या होगा अगर हम बात करते हैं मेल की तो मेल में अगर देखेंगे तो शुक्र में आते हैं भवान परशुराम पर अगर हम शुक्र में देखा जाए तो शुक्र में मुख्य प्रधान रूप से देवी आती हैं देवी के सारे रूप आदिशक्ति तो आदिशक्ति शुक्र और चंद अगर शुक्र में देवी के सुरूपों की बात करेंगे तो जैसे दुर्गा है दूसरा शुक्र में मा लक्षमी है इसके अलावा शुक्र में जो है मा पार्वती आती है तो दुर्गा लक्षमी पार्वती ये देवी के सुरूप है साउथ इंडिया में जैसे ललता सहस्तर न करते हैं बहुत अच्छा होता है कि पढ़िए आप उसे इसके तो शुक्र के मुख्य प्रदान रूप से देवी इसके बाद आते हैं शनी शनी में में हैं सबसे पहले अगर मेल रूप में हनुमान जी नंबर वन ठीक है तो और दूसरा अगर है तो भगवान रुद्र और ती तो काल भयो और हनुमान जी है हो गए तो यह मेल फी मेल में मा काली मा काली तो इसका बैस्ट एंगांपल श्री राम-कृष्ण परमहन्स मा काली के मा काली के आद बहुत परम्भक्त काली की सिध्धी है तब उनके case में इंगा कुम्बलग्न है तो इसके सथ मिशा है दूसरे स्थान पर उच चुका है, तो शुक्र क्या हो गया, आदिशक्ति, मा, अदिशनी उच चुका हो गया, मतलब मा काली गरू, तो काली के मा परमभक्त, और काली की सिद्धी, शाक्षाद दर्शन, तो एक उंडली दिखा रही ही न, तो इसमें मा काली, फिर आते हैं रा भगवानों की बात करें, तो राहु में अगर मेल रेखोगे तो भगवान शंकर, ठीक है, अगर आप मेल ले रहे हो, तो उसमें भगवान शंकर, जैसे राहु के तू होते हो, तो महा मृत्युन्जय बोला जाता है करने के लिए, तो महा मृत्युन्जय इसलिए, राहु के अब छिन्दमस्ता की पूजा हम अकसर लोगों को नहीं कहते हैं क्योंकि वो महाउग्र देवी हैं और दश महाविद्याओं में तांतरिक देवी हैं उनकी विदिविदान बहुत कठिन है हर व्यक्ति को सलह दी नहीं जाती आप दुर्गाजी की पूजा करें और अगर योग नहीं है तो पहला यह हो गया कि ये रावु आथ है क्येतू कि ऊंने लिए जिसका हम्यों के-ठू हर अश्वनी कुमार है पहला अश्वनी नक्षतर के कंट्रोलर भी केतू है उनके देवता भी अश्वनी कुमार है तो हम यह कहते हैं जिनका धड़ है सर नहीं है मनुश्य का वो सारे देवी देवता जो हैं वो इसमें आ जाएगा केतू के अंडर में तो केतू में हरमान जी की पूजा अच्छी मानते हैं इसके अलावा अश्विट पूजा नहीं कुमारों की अच्छी मानते हैं इसके अलावा भवान गणेश सर्वस्रेष्ठ भवान गणेश की पूजा उत्तम मानी जाती है और बाकी अगर राहु के तू क्योंकि आमने सामने होता है तो मृत्यूंजे राहु के लिए रामबान है करना है इसके बाद अगर देवी की बात करिएगा तो देवी में क्या है के तू के तू फेमिनिन साइड को कम रिप्रेजेंट करेगा और फेमिनिन साइड में जो रिप्रेजेंट करेगा वो बहुत ही महाउग्र देवी वो है धूमावती अब धूमावती की पूजा नहीं बताई जाती है के इसी ग मोक्ष तो मोक्ष सन्यास विरक्ति वयराग्य आध्यात्म ज्यान सब दे देगी पर आपका भौतिक पक्ष को खतम कर देती है तो इस वज़े से केतु जो है मोक्ष का गारक है तो धूमावती उसको दिखाएंगी अगर देवियों की बात करोगे बाकी पुरुष स्वरूप जादा है तो भगवान गणेश सबसे बैस्ते बगवान गणेश और भगवान अनमान जी तो यह ग्रहों के हिसाब से हम चलते हैं अगर इन इन ग्रहों का प्रभावत जिनका जादा होगा और यह मिल करके भी अगर कॉंबिनेशन बना रहे हैं तो उसमें देखो कि कौन सब से आदा ताकतवर है मालो दो ग्रह इखटे बैठे तो जैसे मैंने सूर्य और गुरु की बात करी थी तो अब जैसे सूर्य और गुरु इखटे हैं तो सूर्य गुरु क्या दिखा सकते हैं कि या तो भगवान राम को भी दिखा सकते हैं और भगवान शंकर को भी दिखा सक मैं कई बार ये भी करता हूँ कि देखे अगर आपको ये अच्छी बात है कि आप तरकशील है ये सोचते हैं कि भाई इसके पीछे कोई logic है की नहीं क्यों कर रहा हूँ आखिर कोई मंत्र के पीछे significance है की नहीं पूजा पाट के पीछे कोई significance है की नहीं बहुत देखिए अगर आप इस सोच के वेक्ति हैं I highly promote this kind of thinking which is more driven towards knowing the logic behind the things but अगर आप इस basis पे खाली कुछ लोग करते हैं कि उनको जाच कुछ नहीं करने हैं तर्क कुछ नहीं लगाना है खाली दुनिया दिखावे में जो है हम जो है reject करके बैठ गए अपने धर्म संकृति आध्यात्म को और ना इधर के रहे ना उधर के रहे identity crisis का शिकार होके बैठ गए अगर ऐसे मनुष्य है यदि आप तो भाई देखे ये खराब बात है तो आप जो है और कई बार ये भी होता है हम ये भी कहते हैं देखो पूजा करो बस चुपचाप कई बार जो है logic नहीं पता चलता ना पता चलने दो आगे पता चलियाएगा इश्वर चाहेगा बता देगा तुमको पर हम ये कहते हैं कि भाई देखो कष्ट तो जीवन में चली रहे हैं इससे डिनाई नहीं कर सकते problems हो रहे हैं इसी वज़े से आप जोति कर रहे हो इस से करेंगे तो क्या होगा यह सब Cant principio कर दॉक्तर की ओपर जा इसके विश्वास करते हैं और एपड़ा कःकर करें इसके विश्वास करते हैं इसने डिग्री करिया नहीं कर चुप Clock में जाना है तो किताबे पढ़े कब जाकर त्विस्तर मिलेंगे , पर यगर आ तो हम यही पॉइंट बोलते हैं कि देखिए आप इसको फॉलो करेंगे तो वो मार्ग भी बन जाएंगे जो आपको और जादा ज्यान और धर्म के प्रती लेके बढ़ते हैं इस्ट देवता का में कॉंसेप्ट यह नहीं है कि पूजा करोगे तो जो इच्छा मन में है सारी प मूट करता है वो है कि आज मैं चाहता हूँ कि प्रदानमंत्री बन जानों तो पूजा करी प्रदानमंत मंत्री बन गए or बहुंत का पूजा पात ह्पनी जगा तो आपको यी रहान रखके चलना है कि अगर हम उसको लेक चल रहे हैं तो देखिए आप कि अपने भीतर प्र यह तो बिल्कुली ऐसा है कि जो बिल्कुली प्रूवन फैक्ट है और यहां भी एक नया कॉंसेट मुझे मिला जो कि आपके बोलते ही मेरी कुंडली में वैलिड भी हो गया मताँ और कन्फरमेशन भी शुरूत ही है जो अगर आपके जो आत्मकारत है नवामसा में उनसे बार यह सारे जो कॉंसेट्स आपने बताएं मैं इसके उपर बतारा हूं वो तो ही है तो मैं जनली करता हूं मैंना कुंडली में पैटन घूननी की कोशिश करता हूं कि कभी जैसे मुझे से बोते हैं आर्च टाइप अगर मैं किसी कुंडली का आर्च टाइप पकर लूँ तो य मेरा अपना लगण का मालिक मंगल है लगनेश मंगल स्वराश्य बैटे हैं मेकसिमम ग्रा धनीश्टा में बैटे तो मंगल का एटना अकरन्स आरे अब जैसे अवगं अट्रक्शन की बात करते हैं तो मेरा बचपन से ही भगवान शिर्द के तरफ मेरा कुछ एक तो एक natural affection होता है और जो मैंने कुडली के बोड़ा तो मैं जब कोई में को बहुत है तो मैं हर एहले से स्टार्ट करता हूं कि पहले चीज पहले पंचाम के साथ से देखें आपकी तर्की क्या है आपका नक्षत्र क्या है उसके आपका वार क्या है आप काफी बार ऐसा हो बिल जनम ही रोहनी रक्षत्र में हुआ है और उसके बाग पैटन है पूरी पूरी में पैटन लिखता है कि हाँ है पस इतने देखें मैंना आप से क्या बोला कि आपका शूकर थोड़ा मजबूत है शारी का रहा था कि मैं मेरे पास मैक्सिमम रीलिंग्स मेरा मैक्सिमम पर आगा शुकर का आगया उनका लगन था दुला और लगनेश थे वो बैठे थे उनके अश्टमभाव में वो उसके बाद उनका चंदर की जो यूती थी वो शुकर सोल की थी शुकर का इतना पैटन इतना रेपिटेशन आगा था मैंने का भी दिखो अब मुझे और चीज अब शुकर के उपर चंदर का भी प्रभावना तो फीमेल जादा रही है है हाँ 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 और उन्हों बोला अग्दा इस अधिस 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 अमेरिकन बॉन्ट और बन्दा है भी साइंटेस ने लोग शाथ डॉक्टर था यूएस बॉन्ट है रिली इंटेलेक्ट अपनी राशी में तो आठवा भाव जो होता भी है पूरवा पूरा से लिएूशन का कोई सपनों के माध्यम से एक्ट्रा सेंसरी परसेप्शन तो वह आठवे बारवे भाव से नवे भाव से हम देखते हैं अगर केतू अगर का भी प्रभावस के उपर है तो और बढ़ ज प्रभावान गणेश्री बात करी थी पर उनके केस में फीमेल डॉमिनेशन चंदर केतू का कॉंबिनेशन बहुत जादा तगला है तो चंदर मा मतला फीमेल अब इसी लिए मैंने बात कहीं कि उसमें क्या है कि धुमावती जी के प्रत्यक्ष लक्षन उनके जीवन में लोगों को जो है एक psychological diagnosis यह दे दिया जाता है भीया तुम्हारे साथ यह किसी को आज मैं आपका analysis करूँ आपके साथ भी 50 गल्तिया निकली आएंगी अगर मैं अभी जो है आपका भी psycho analysis करूँगा तो यह कोई न कोई तो flaw में धूनी लूँगा तुम में और उसके बाद जो अध्यात्म की और ले जा रहे है तुम नहीं जाना चाहते ग्रह मजबूर करेगा जाने के लिए अगर तुम नहीं जाना चाहते तो क्या होगा disappointment, depression, meaninglessness यह सब देखोगे क्योंकि तुम्हारी इच्छा नहीं है न पर ग्रह फोर्स करेगा तुम्हारी इच्छा नहीं है अब detach कर रहा तो इसका मतलब यह थोड़ी है कि you are landing in depression, you will feel that yes I am getting into depression but technically it is not a case of depression, but अगर कोई अध्यात्मिक योग, इस case में क्या होता, अगर कोई अध्यात्मिक योग कुंडली में इस प्रकार नहीं है कि व्यक्ति किसी भी जीवन के पढ़ाव पर इस आद्म स्विकृति मे आ सके कि yes I want to go towards serious spiritual pursuit, then only they can transform those combinations into their benefit, otherwise क्या है कि पूरा जीवन फिर इसी द्वंद में निकलेगा, असंतुष्टी के भाव में निकलेगा, तो अब अपना अपना प्रारब्ध है, तो अगर यहां पे जैसे आपने कहा, देवी का पक्ष बढ़ गया, तो देवी का पक्ष बढ अपने ने श है, अश्टम है, तो वो अपने आप ही एक होता ना, लेकर आएगा, एक पड़ाओ पर लेकर आएगा, कि कही ना कही ना कहीं, कहीं ना कहीं, कोई ना कोई, uh, uh, एक होता ना, uh, experiences, experiences, dreams, यह तो पटा है, आप देखाली जीए, कि इतना हैं, यह तो विश्यो पर मैंने ऑफ धुर्दे बहुट के और मैंने यहाहि नहीं आपको ओंधकर कि बात अ reign हिरव हुए हम्यudadahe करते हमें पर उन्यों ओड़को महां करते हैं剛 औरव तो इमाहिस की थो कोई मतलब चलि अच्छा है यहां यहां ग्लीजीज cob क्योंकि मेरको आपसे हाँ अब जो मैंने आपसे दूसरा कुछन पुछना है वो यह है कि अब हम आते हैं चीफ कंसर्न जिसले कोई भी परिवार एस लोजर के पाद जाता है वो तर लाइफ में जो दो तीम पड़ा होते ना तो जनम में वो देखना होते कि बालरिष्ट है वो तूट सके जो लोग देखना चाहिए देख सकते हैं आप लिंक शेर कीजेगा पॉइंट क्या है कि हम तीन चार संग्शिप्त रूप से आपको बता देते कि पॉइंट होते क्या है और वाइ मैच मेंकिंग इस यूजलेस क्योंकि मैं परस्नली मैच मेंकिंग ना करता है अब वह कैसे करती दिए trap कुछ बाता है अब मैं बहूंगा और उस से आप समझ जांगे कि मैच मेंकिंग जो है क्यों है उस संसमें हम समझते हैं पहली बात यह होती है कि अगर हम की कुण्डली देख रहे हैं है तो कुंदली से हमिए माली जो को या आपके पास आया और उसने जो है वो भले ही शादी शुदा हो या उसकी शादी न हुई हो पर अगर वो विभा के से परिबेक्ष में आप से पूछ रहा है तो आप कुंडली देखके पहले ये पूछेंगे कि भाई अच्छा ये विवा का हाल दिख रहा है ठीक है अब भाई शादी हुई हो या हुई हो उससे फरक नहीं पड़ता है पर अगर चलो हो गई तो इस तरीके का विवा होगा ऐसा पती या पत्नी होगी विवा इस उम्र पे हो सकता था या हो या होगा अगर नहीं हुई तो शादी तो यहां पर पॉइंट है कि if we can predict from the chart that when your marriage will happen how your marriage will be and how your life partner will be then where is the concept of matchmaking here because already everything is fixed पहले से सब तय हो रखा है कि विवा इस उम्र पे होगा इस उम्र के पहले नहीं इस उम्र के बाद नहीं तो विवा पहले होने के योग है कि नहीं तो अब इस उम्र पे विवा होता है दूसरा विवा होगा तो कैसे इनसान से होगा वो भी निश्चित है तीसरा विवा हो क्या कर रहे हैं क्योंकि एक और चीज आती है let's suppose माल लीजिए हम यह कहते हैं कि कोई इलसान जो है मैच मेकिंग करके शादी कर रहा है तब फिर बताईए कि शादी क्यों टूड गई बहुत सारे ऐसे कि मैच मेकिंग करते हो फिर भी शादी नहीं चलती रोज कल है पूर्ण जीवन है ऐसी नौबते आ जाती है कि साथ नहीं रह पाते और तलाक हो जाता है या अलग हो जाते हो भाई कुंडली मिलाई थी ना सारे चीज आपने सेट करके सब फिक्स करके आगे बढ़े थे गुण यह है कि जो चीट पहले से निर्धारित और निश्चित है उसमें आप फेर बदल नहीं कर सकते तो कंडिशन यह है कि पहले से ही निश्चित है कि भाई ऐसे तमाम केस है एक थोड़ी अब इतने वर्षों से हम कुंडलीया लोगों की देखते आ रहे हैं उसमें एक नहीं जारों दफ़ा हम देख चुके हैं कि भई विवाह जब भी हुआ जैसा है वैसे ही चलना है और जो अपमाली जो कोई कंसल्टेशन होती है तो उसमें पहले पूछते हैं कि भई यह अगर शादी हो चुकी है तो पूछत और अगर कोई दिक्कते चल रही है तो पहले पूछ बॉस्ते भई विवाह जो है वह में यह ओ शूल हैं यह इसूस कुछ आपकी तरफ से आएंगंगे कुछ थंर की तरफ से आएंगे तो पहले होता है कि ψयॹकाः करने के लिए कि सुछ हम पहले पेले करने के लिए ुश सभी से मिस्चे नाफिक करने के दभिए तो सी तरा होगा जोतिष mathematics पर चलता है probability पर चलता है यह हवावाजी थोड़ी है कि आप पहले पैटर्न विद्यूस करोगे विद्यूस करने के बाद आप देखोगे कि अच्छा यह यह चीजे फिट बैच रही है इसकी probability अभी तक यह घटित हुआ तो आगे यह घटित होगा यह तो बॉइने के अंदर है कि दो महीना है यह कुछ साल भी रुख जाते हैं दो महीन है तो दूसरा क्या है यह चादी ब्याग ठीक चला है तोइक जीना क्ट्री प्रेचरिंट अब ल्साता टिर्ट तूमेटेफ यह ताट्वी पांज जुन है प्जिए कि ने अब एक ना एक व्यक्ति तो कभी ना कभी खत्म हो जाता वो अलग बात है पर परिस्थिती है कि विवहा दुखत नहीं है सही है और लंबे समय ठहरा अब आप यह अश्टकूट गुण जिन लोगों कुछ नहीं पता होता है वो सीधे यही नापते है इत्ते में इत्ते बुखते आतंवार्य हो सब्सक्राइगा है नहीं पत अरो सबस्क्राइब सेया है इद्रवार मांने है डिए के सीधे है सब्सक्रमा सब्सक्राइब करने लिए यहमेंगे सुखत देरी है तो वो इसके पक्ष को दबा देंगे अब भकूर तोष बनेगा तो इसको और बढ़ा देगा कि mutual attachment happiness बट अगर तुम इसी पर अपनी पूरी अनालिसिस कर दोगे तो वह खराब काम है तो पॉइंट यह होता है कि everything is प्रिदेश्टेल फिक्स्ट है उसमें कुछ परवतन संभव नहीं है अब मैच में कि किस सेंस में करती है अचा कुछ लोग एभी कहेंगे तो जैसा मैंने हर आद्मी एक सेट काटिगरी को पार्टनर अटरैक करता है आपको दुनिया में इस सब्सक्राइब है उसक्ता एट बिलियन पोपुलेशन है आठ बिलियन में क्या पूरे दुनिया भर के सारे लोगों से आपकी मुलाकात हो जाएगी अपने जीवन में या सारे आपके जी आईसा होगा और वैसा ही होगा तो आप पॉइंट ये होगा कि अगर कोईसी के relationships भी है तीन चार पांच जित्ते भी relationship रहे आप चले नहीं चले से फरक नहीं है हम ये कह रहे हैं कि उन partners में भी commonality नजर आएगी there will be a set category of people which you will attract for being a partner उसमें भी एक category नजर आएगा कि हाँ सेम नहीं होते दो individual बट मुद्दे सेम होंगे कुछ न कुछ similarity होगी why are you attracting such kind of people all the time कुंडली दिखाएगी let suppose इंसान चाहता है कि एक मेरा dream partner है मैं ऐसा चाहता हूं matchmaking कहेगी भाई अपने हिसाब से बना लो possible है नहीं कुंडली कहेगी यह यह है ऐसे लोग ज्यादा मिलेंगे इनकी संभावना ज्यादा है अब आप सोचेंगे कि मैं जो चाहता हूं मिले आगर कुंडली बताएगी अच्छी बात है मिल जाए पर अगर कुछ उतके विपरीत है कि भाई इस करते हैं मंगल दोश वगहरा लोग मिलाते हैं मंगल दोश भी देखे एक लेविल तक है बहुत गहराई में कुंडली को मिला पाना कठिन काम है दूसरा यह होता है कि कि सेंस में एक्जिस्ट करती है कि दो लोग हैं पती पत्नी अब आपके पती केस में पतनी की जो करेक्ट प्रिडिक करते हैं ऐसे इसको प्रिडिक करिए तो इससे आपको हर चीज पता चलेगी जो आपका लाइप पार्टनर है उसके बारे में तो अब पॉइंट जो भी अच्छे बुरे जैसा भी है यही है अच्छा बुरा जो भी है इट इस देयर तो आप पॉइंट यह है कि इसके व्यक्ति आपके जीवन में यदि कोई मुलाकात हो गई इसे तो भाई इससे शादी होने के योग बन गाएंगे तो यह पॉइंट होता है मैच मेंगिंग इस करती है इस संस में कि इट मैच इस इन बोथ इस चार्ट हस्बंड के मेल के के समें फीमेल रिप्रेसंट हो होगो ओच़ेंगे पूर आपके पार्टनर का स्केश बिल जाते है बहुत अच्छा आपने सूत्र दिया कभी जैसे मैं आपको बता है माज कर रहा हूं तो कभी कार कुणली ऐसी है जाती ना कि और जोतिश पे इतना moral obligation का बढ़े हो जाता है कि कासे वाइड डर भी लगता है लिए अपने परेंट से साथ आई थी 26-27 साल उनकी मर्दी तो उनकी कुली सिंग लगन था सेके नाउस में उनका बुद उचका बैठा है उनका राहू उसके साथ कंजंग बैठा है और उचके बुद की जो कि सिंग लगन में इतना शूप गरा है पैसे का धन का आएगा मालिक है उसकी दशाभी चल रहे सब ठीक थ है और डाट तो अक्ष्टम में शनी के साथ है तो यह तो बहुत बड़ा रेड़ फ्लाइब है अब यह ऐसी कुली हागी ना तो जिवतिश को मौरल अब्लिकेशन बैठ जाता और मेरे साथ मेरे फ्रेंड के साथ हुआ था आपके हमारे भारत में यह अभी भी मानिता है कि अब यह तो पत्नी की कुली में पती का वोगोना दिये बेटी की कुली पर बाप का वोगोना चाहिए लेकिन हमको इस पर करता है तो नए कदम घर पर पढ़े हमको उसमें टाज कर लें तो यहां पर हम जोती शोपने बहुत प्रेशर आजाता है कि यार हमें जो भी बोलना है तो क्योंकि वो बात लेके साइक्लोजिक लोग भर लेके जा रहे हैं और वो इंपको बहुत ही एजूकेटेड लॉजिकल और लोगों के अंडरस्टेंडिंग का है पर आज भी जो इतना उनको भगवान मान के लोग सुनने के लिए आते हैं उन्हीं की आपे सब को छोड़ देते हैं तो बहुत अमिलिकेशन प्रशर आ जाता है देखिए मैं तो कौन साथ फॉलोग करता हूं बीडिग जी मैं जनली य साथ साथ के इसके साथ के ऐसे कर आता की आपको यह देखना है जो दोनों की खुनली में मैंच कितना है सबता हूं पार अज आज आप दूसरे दो लोगों के जीवन एक दूसरे से टपड़ाने अभी तो समय ठीक है लेकिर अविते न्हीं टू इन एक्स तू करता है लेकिन अगर दोनों ही एक साथे बहुत हरा अच्छी आजाती कि आपने पुर्ली देखी आपने सुधाव देखा आपने सब्कमेश सब देखा पर आपने उनकी दशा छोड़ दी वो सच्छे बड़ा रोल प्ले करी दशा में आपने समय में क्या दिख रहा है क्राइस बिल्कुल बिल्कुल और एक दूसरे को कैसे सपोर्ट करें बिल्कुल कर दशा अवश्य देखी जाती है अच्छा एक बात और इससे याद आई वह यह रहता है कि जब माल लिजे किसी कुंडलियों में विभाग अच्छे योग नहीं होते ना कि ऐसा योगा रह किया तो सा अगर खराब योग है विभाग और ये विभाग यूपर नहीं हर चीज के लिए हर चीज के लिए पर विभाग बात हो रही है ये स्पेसिफिक तो हम यह कह रहे हैं अब संतान के योग अगर खराब हो रहे है तो संतान का जन्म अच्छी दशाओं में नहीं होगा तो ये ब उत्र बजाया था उन्हों तो बोला था कि इसको तो ये तो पुरे कुल का वो नाम खराब करेगा इसको तुम सैक्रिफाइस कर दो पुत्र प्रेम था तो नहीं माने ये चीज़े जब विश्रवार इशी को भी मतर जब रावन का जनम हुआ तो उनको पता था एक एक करके हम कोई शुब काम करते हैं तो कई बार ऐसा होता है अब यह बहुत बार हमने कहा है कि देखेगे यह कई बार हमने सलहा दी यह विए कोई लोहीं को क्लिया ल्क बाक़ता है हो गई है अब वह पूछ रहें कि क्याफ़ा है क्ला चॉब बोलते हैं आप कर और अगर नहीं होती तो यह बोल देते हैं कि भाई देखो यह दे तो देगी शादी बट यह अशुब है तो उसके रिपरकुशन्स आपको देखने मिलते हैं तो इसलिए यह बहुत जरूरी पॉइंट आपने कहा है कि भाई दशा को जरूर देखो क्योंकि जो आने वाला गत आपको इंपक्ट करेंगे तो इसी वज़े से विवा बहुती मतलब क्लोस बॉंड है तो इसलिए आप वो इंपक्ट कर रहे तो कैसे कर रहे अच्छा कई लोगों की भाई विवा के उपरान भाग्योदे होता है अगर साथवे का संबंद तिथी के स्वामी का संबंद नव लगनेश कमजोर है साथवे भागवस्वामी अशूभ योग बना रहा है तो इवागे बाद रुक्सान भी देखने मिलते हैं तो यह पॉइंट रहता है कि हाव द मैरेज़ विल बी लगी और अनलगी यह विल्कुल से लगोई चले अब इसके बाद मैं आपको तीसरे जो म काफिबार ऐसा होता है कि there is a conflict between moon versus ascendant lord तो देखिए हमारा मन मस्तिष्प्रा चाहता है और हमारा जीमन भगवान ने क्या तैय कर रहा है तो इस पर अगर आपको यह दुविदा देखनी है यह तर्मॉयल देखना है चंद्र और लगनेश के बीच का आप इस पर कुछ अपनी अपना कुछ आपना कुछ चंद्र लगनेश कमजोर है खराब है अच्छी स्थिती में नहीं है आप के बाकी गरे कितने ही बढ़िया क्यों ना उच्चे के हो स्वग्रही हो अच्छे योग बनाएं उनकी दशाएं चले रिजल्ट नहीं दिखाई देंगे आप कुछ भी कर लगनेश आपकी परसनालिटी, सोच, बुद्धी, विचारधारा, धर्म, इनको चलाते हैं, how the morality will be, वो भी वही है, तो अब गुरु अकेले कुछ नहीं कर सकता है, गुरु धर्म को दे सकता है, बट भई धर्म का acceptance तो mind और परसांटी, अगर यही mind, body and ego accept ही नहीं कर रहा है morality को, तो गुरु क्या कर लेगा, तो point यह होता है कि you have to see that mind is moon, ego means identity, ego does not mean pride, ego means what I identify with, यह मैं हूँ, कि मैं एक ऐसा व्यक्ती हूँ, यह मेरा नाम है, यह मेरी सोच, बुद्धी, विचारधारा है, यह मेरी माननेताएं हैं, इनमें मैं यकीन करता हूँ, इनमें नहीं करता हूँ, यह मेरी thinking है, यह ego है, this is sun, sun is the controller of your personality, तो इसलिए सूर्य आत्म सम्मान, आत्म विश्वास, इच्छा, शक्ती, निरनायक, शम्ता, शरीर, उर्जा, stamina, physical strength, यह सब सूर्य है, करियर भी, कि ambition, महत्वा कांशा, सूर्य है, मेहनत करने की शम्ता, सूर्य है, तो अगर सूर्य कमजोर, चंदर कमजोर, और लगनेश, लगनेश कौन, तुमारी body, और लगनेश है, लगनेश, तुमारा brain, mind is the internal entity, medium, exhibiting itself in the brain, mind is not tangible, mind tangible थोड़ी है, mind intangible है, mind में क्या होता, emotions, feelings, thoughts, desires, इनको क्या नाप सकते हो, tangible है क्या यह, tangible नहीं है, intangible है, tangible क्यों है, brain को tangible है, तो first house is the things which are tangible, being the part of the body, the first house is literally your head, सर है तुमारा, मन मस्तिश्क में मस्तिश्क यानि brain का जो हिस्सा है, सिर का जो हिस्सा है, और सिर में क्या होता है, मैं सोच बुद्धी विचारधारा यहीं तो है, मनी तो है, मस्तिश्की तो बना रहे हैं, बुद्धी कितनी है, तो ascendant हमको यह दिखाएगा शारीरी के स्तार, hardware, इसके राजियों कितने ही बन जाएं, आपका मन सही दिशाम चलता ही नहीं है, मन लगता ही नहीं है, काम जो सही आप करके सफल हो सकते हूं तरब बुद्धी जाती ही नहीं है, भटकाव इतना रहता है, confusion इतना रहता है, decision पूर हो रखा है, क्या करोगे राजियोगों का, कुछ न मिना, energy, willpower, that is sun, अब ये तीनों अगर कमजोर पड़े, या तीनों में सो कोई एक भी गया, और सूर्य, फिर क्या, parents भी बहुत भूमिका अदा करते हैं, सूर्य आपके पिता है, चंद्रमा आपकी मा है, बच्चा जब जन में लेता है, तो सबसे पहले उसकी first society कौन है, parents, सबसे पहले उसको, अपने एर्दगीर कौन नजर रहा है, माता पिता, अब माता पिता अगर अच्छे हैं, तो बच्चे की personality उतनी बढ़िया होगी, उतनी अच्छे संसकार मिलेंगे, उतना अच्छा लालन पालन होगा, उतना अच्छा इंसान बन सकेगा वो, और अगर व वस्तना पालन होगी, इस वाद नोच्छा करे लिए होगी, तो बहा दो रहा का पुझा है, उतना इस देटिशा कर लाइधा, यह यह दो रहा पालन होगी, इस टारीके की उट्चे में नहीं हैं, कि आपनी अच्छे नहीं रहेंगे व अप्रुवल व्रीडेंगे यह वालि इमोशनल इगो फ्रैजिलिटी आप सोचल अप्रूवल नार्सिसिजम वैलिडेशन के भूखे हो जाते हैं बाहर ढूंडते हैं खुद को क्लू नहीं होता कि हम कौन है घर पर जो है तिरसकार मिल रहा है वहां पर भी कोई सपोर्ट नहीं मिल रहा और बाहर भी आप जो है कन्फूस्ट घूम रहें और इट इस वेरी डायर सिचुएशन मोस्ट अप्ट पीपल आप सफरिंग तुरू दिस इन करेंट दे एंच बेस्ट स्पेशली बेस्ट इन वेस्ट वेस्ट बारत में भी इनकी संख्या बहुत हो बढ़ यह कहते हैं कि सूर्य चंद्रमा ही क्या है मन और बुद्धी अगर मन और बुद्धी अच्छे हैं तो भाई आप विकट से विकट पर इस्थिती होगी रस्ते निकाल लोगे सूर्य चंद्रम लगनेश बढ़ियां है बाकी अगेश्ट भी काम करेंगे मालो तो रस्ते आ जाएंगे क्योंकि मन सही काम चलता है आत्म विश्वास है रस्ते हम खोज लेते हैं इश्वर पर विश्वास चलता है अपना शरीर साथ देता है वाट विल हापन ड़ो मैटर ह सूर्य चंद्र की भूमिका इसमें बहुत होती है आप किसी भी छेतर में किसी भी स्तर पे जीवन में हो अगर ये तीन गड़े बढ़ियां है तो आपके जीवन में संगर्ष भले ही हो वो निपड़ते हैं और सफलता आवश्य मिलती है अगर ये कमजोर है तो आप कितने ही अच्छे घर में अच्छे संसाधनों को ले करके जीवन बिता ले अंतता सफल नहीं हो पाते हैं कोई न कोई परिशानिया घेरे रहती हैं कमजोर मन कमजोर व्यक्तित्व के स्वामी बनते हैं आप तो इसलिए इनकी भूमिका क्या है अगर हम कहें कि कौन इंपोर्टेंट क्योंकि हमने आपको बोला बॉडी भी चाहिए माइंड भी चाहिए इगो भी चाहिए आप तीनों में से एक को निकाल दोगे हिल जाएगी परस्णालिकी तो जब भी आप अगली दफा देखें चंद्रमा का नक्षत्र चंद्रमा आपके मन को बताता है और जो आपका लग तो आप ये जब जब कुंडली में देखो किसी भी वेक्ति की तो इनको देखो और इसके अलावा एक और चीज़ देखो वह वारेश किस दिन इंसान पैदा हुआ है तो जिस दिन इंसान का जन्म होता है उस दिन का स्वामी ग्रेट वो भी आपकी परस्णालिटी चलाता है तो आगर वो कुंडली में अच्छा है तो समझे कि बहुत ही बेतरीन जो है जीवन में पड़िनाम आएंगे और अगर वो कमदोर हो रहा है तो वो भी क्या है हेल्थ खराब करेगा परस्णालिटी को भी करेगा अगर खराब हो गया तो ये चीज़े जो है डिद्यूस करने में हेल्प करती है तो आप कुंडली को सतही तार पर देखोगे तो बड़ी विलक्षण बड़ी सक्सेस्पोल बड़ी अच्छी होनी चाहिए बड़े काम्याब हो आगा हकीकत में ऐसा कुछ नजर नहीं आ तो उसके पीछे काहीं कारण हो गया तो वारे सूरी चंडर लगन दोनों जगहें अगर खराब हैं तो फिर कितने ही उम्दा योग बन जाए परेनाम नहीं आएगे फिर आप को यार यह ऐसा बैठा है वह ऐसा बैठा है बहुत से लोग आते पूछने हमको पट उनको फिर हम यह कहते देखिए आप उपरी तार से देखोगे तो यह रीजन ह वह सकता है कि एक राशी भाव में बैटके एक रएसे पर नाम देता है बट वाइड वाइशन आप करना है यह पर वाइजेंड करिया जैसे आपने बिल्कुल सही का कि चंदर आपका मनमस्तिष्क है सूर्य आपकी वह है असेंटेंट आपका मतलब आपका शरीर है इस पाप ऐसी भी देखता हूं कि लगन को देख लिए जीवन हो गया चंदर हो गया उस जीवन में आप उस जीवन को किस तरीके से दिखते हैं दुरिश्टा की तरह तो देखें आप ऐसा समझें कि जैसे मैं अ पर बैठता वा तो जीवन की दिशा बता रहा है करियर की लेकिन उस जीवन में मैं उसको कैसे देखता हूं तो मैं जब अपने चंदर से अपने दशन को देखता हूं वहां मंगल सोराशित को के मजबूत बैठा है शनी के साथ बैठा है जितने मर्जी जीवन में करियर में तो देखें आप देखें लगन चाट में सब्टम भाव पीडित है यह सब्टम भाव में बुरे दोश्च बने पढ़ें जी आपने तो कुम्री देखें कि भई इसकी भरस्ती का बुरहाल हो रहा है यह तो बड़ी प्रेशान होगी और उसे बात को रहत है क्यों क्योंकि रिष्टा मनके जीवन को आप कैसे देख्ा तो आप अप ऐंसे लोग मिलते हैं अगर आप लगन से लगान मतला जी की लगन चार्ट से देखें तो है अच्छी है और सही में अच्छी नौक्री में हैं भी आज के जमाने में अच्छे पैकेज में आए वेल पेंग जॉब है कुशी तो यह हो जाते हैं कि आपने सी तक वो एक जीवन है और जीवन में आपका घृष्टा अमन आप जीवन को कैसे देख रहे हो इसमें मैं आपके आज के इस इंपूट्स के बाद अबीजी जी मैं सूरे को भी वहुआ को कि मैंने देखिए जब मैंने बेसिक फांडेशन चीरू करा था तो यह चीज़ पड़ी थी मैं इस बाद सूरे से कुणली को एसस करना कम कर दिया मैं चंदर से कुणली को दिखता हूं मैं पर आज की आपकी video के बाद मैं इसको भी अपने मताब इसमें मैं अपने अ装नाल्सिस में मैं आपका टैरो कार्ड भी देखता हूं, मैं सारी चीज देखता हूं, तो टैरो में देखा हूं, उसका सूरे कार्ड, मेजर आर्पना कार्ड रिवर्स आया, उसके बाद उनका सूरे था, वो उनका था, बिल्कुत सक्रामती का, तो कब मैंने पढ़ा था, कि मैंने बता है कि आपका पून्दिमा का, हमावस का, अश्टिमी का, सक्रामती का, इसका जो बोलते हैं कि कॉम्बे थोड़ा कमजोर करने तो आप में बिल्कुल सेगा सर, कि मतब चंदर से, लगन से, और सूरे से, हमें काफी clarity देता है कि जीवन, जीवन में हमारा दृष्टा मन, और उसके बाद आपकी एहम आपकी वो, तीनों चीज़ें में पाइन से बताने हैं, एक और चीज रहती, इसमें एड करेंगे, जै में आप खुशी महसूस कर सकते हैं, चंदरमा आपका मन है, तो इट गिज़ यू peace and satisfaction, तो if you make moon as the ascendant and assume from there, तब क्या होगा कि भई वहां से मालो अगर दसवा भाव, सातवा भाव अच्छा जा रहा है, तो क्या पता चलेगा कि भई, for example, भई करियर है, तो you can feel satisfied from your job and career, from your family and marriage तो हम यह कह रहते हैं कि बेदेखें, चंदरमा जो है, वहां से अगर लगन कुंडली बना के देखते हैं, तो हमको वो दिखाता है कि what kind of peace and satisfaction we can derive from life, लगन fix है, कि यह ही है, जो है, अब वो satisfaction मिले नहीं मिले, उससे फरक नहीं पड़ता है, चंदरमा वो दिखाएगा कि where you can find peace and satisfaction, that can be seen from moon लगना, सूर्य लगने से यह होता है कि सूर्य लगना जो है, वो यह दिखाएगा कि आप, क्योंकि सूर्य क्या है, actions को, desires को हकीकत में convert करना, तो whether you will be able to do that, वो सूर्य है, इच्छा शक्ती, कर्मता, महनत, परिश्रम, इसके अलावा आत्म विश्वास, सही निर सूर्य से यह दिखाएगा क्योंकि सूर्य प्रोफेशन के लिए बहुत अच्छा माना जाता है, तो वहाँ से पता जलता है, how much you will be able to manifest your desires into reality, that is sun, how much you will be happy and content, that is moon, and how your actual things will be, the life situation, that is Lagla. अब इसके बाद, बेको आपसे एक, अब एक और चीज़ पुछ निखी, कि आपने इससे एक वीडियो भी बनाया था, मैंने शाल्स को, मैंने वीडियो देखी भी है काफी लंबे समय पहले, बेको आपसे पुछना होता है, इस रेमिडी पे, जोतेश में एक रेमिडी से ब और काफी बार ऐसा होते हैं कि लोग और डुखी है, एस्ट्रोजी पुने भरोसा है, उन्हें एस्ट्रोजर के ज्यान को टेस्टिंग करना, अपनी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन चीगे, तो अब श्याद ही कारण है कि मैं तो भी सोच रहा हूँ कि पुरा पता प्रानिंग हीलिंग, हॉलिस्टिग हीलिंग, उनके भी कुछ-कुछ कोर्सेस करने का, तो यह मुझे लगता है कि यह कुछ आता है, आप क्लाइंट अपने पास, तो मन से बड़ी इच्छ होते हैं, इनकी समस्य है, प्रॉब्लम है, इनको सॉल्यूशन देके भीजें, तो अब रेमिड सकते हैं, लिंक मैं दे दूगा, पड़िस्थिती यह रहती है कि देखे, दो चीजे हैं, और इसमें दोनों कॉंटेक्स्ट बहुत ज़रूरी है, लोगों को यह समझने चाहिए, एक होता है, फ्रॉम्दा कॉंटेक्स्ट अफ दॉप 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 द सादा तर लोग जोतिश में ताब आते हैं, जब सारे ओर से वो निराश हो चुके होते हैं, जब हर तरफ से जो है व्यक्ति ठक चुका है, सल्यूशन नहीं मिल रहे हैं, तब वो जोतिश का दर्वाजा खट-खट आएगा, अगर उससे पहले से सल्यूशन मिल रहोंगा, त क्योंकि कंडिशन क्या है कि जो भी लाइफ कंडिशन हो, कोई भी शादी, ब्या, करियर, पढ़ाई, लिखाई, जो भी आपकी समस्या, स्वास्थ बगेरा, उससे आप परिशान हो करके व्यक्ति के आप सल्यूशन लेने आ रहे हैं, फिर से आप पोइंट ये कहेंगे, दे कुब बना रहा है, तो शाक्षात, शंकर हो, ब्रह्मा होगे, बदल दोगे, तो परिस्थिती ये रहती है, अगर कोई करें दुश्मन है, तो दुश्मन है, बदल नहीं सकते हो, कोई करें मित्र है, तो मित्र है, अगर आप दुश्मनों की ग्रहों की दशाओं से गुजरे उनको तकलीफे देनी हैं जिस भी एरिया में देनी हैं देंगे ही देंगे यू के नौट एसकेप दा सफरिंग ऑफ द वर्ल्ड अगर आप इसको देखें तो हम सबसे बड़ी बात ये भी कहेंगे आप उन लोगों की जीवन को देखें कुंडली छोड़ो हम तो यह कह रहें क जो उनको बौदर नहीं करते जो इतना जादा दुख और संताप में लीन नहीं है जितना आमादमी हो जाता है इतने हताश निराश नहीं हो गए हैं कि हाथ पर बिल्कुली फूल गए कुछ सुझाई नहीं दे रहा ऐसी परिस्थिती में तो ना विवेका नंद गए ना रा आशात रूप में दिमान क्यों न हो जाएं भाई मनुश्य मनुश्यता के और जो फिजिकल नाचूरल लॉज है उनसे उनको ओवर पावर थोड़ी कर देंगे वो यू किन नौट चैलेंज और ओवर पावर दा लॉज ऑफ नेचर नोबडी गन दूट तो कंडिशन यह रह अज्व कि इस भ्रांति को दिमाग से निकालना होगा अगर वो तुम्हारे भाग में है और कौछ व्रुकावटे आ रहे हैं तो उपाये काम करेंगे कि वो तुम्हें मिल जाए अगर वह भाग नहीं है तो फिर इतैंफ यह कृतर नशी बात कि बूच्छ बात की बहुत इसे ऐसे cases आते हैं जो विक्तिम बन के आते हैं कि जो डेखें जो desperation किन्मे होते है कि politicians में होती है actors में होती है break नहीं मिल रा कुछ नहीं मिल रहा और मैंने सुना ऐसे लोग बोलते हैं कि माली ना ग्रह की रौश्णी ना रश्मी है इस भावटा पहुच नहीं मैं इसको यहां पहुचा दूँगा है हम उपर अरे भाई तु ब्रह्मा हो पहुचा दूँगा है है भावान हो सब ऐसे ऐसे क्ले आचा नहीं बात बहुत सही कह रहे है क्योंकि एक और चीज़ होती है फिर क्या होता है जब इंसान इतना डेस्परेट होता है ना तो यहां पर जोतिश होतिस मैंटर ही नहीं करते है बहुत को डिमांड इतनी जादा है कि I want a spoon-fed solutions मेरे को भाई कोई भी solution कोई टोटका कोई चमतकार करके दे दो तुम पहली बात तो चमतकार दुनिया में होते है नहीं पर condition यह रहती है कि आगर कोई चाह भी रहा है कि नहीं मुझे जो है चाहिए कुछ करके बस मेरी इच्छ पूरी कर दो जो मैं जा रहा हो जाए अरे भाई भागे में होगा तो हो ही जाएगा नहीं हो अभी जी अभी जी पता है यहां पर आते ना देखिए लोग जो आस्रोलोजिस की बीच में और जो manifestation practices और जो law of attraction practice है वहाँ पर बीच में लाइन आ जाती है मैं खुद law of attraction को मानत हो मैं manifestation को बांता हूं पर वो भी काम करेगा मेरे चलती दर्शाओं और मेरे भागे की जो इसा नहीं मेरे परिवार मेरे सिस्टर है she is a firm believer of positive तो मैं भी इंसान हूं positive के साथ law of attraction manifestation मैं पूझा पासना में बहुत ज्यादा डिटेल में रहा हूं पर मैं उसको बोलता है ठीक है क्यों जितना दुकर emphasize करती है manifest manifest वही चीज होगी law of attraction वही मेरे लिए पास लेके आएगा जो मेरा समय और मेरी कुंडली के दशा है क्योंकि ये दुनों चीज़े को contradictory हो जाती है कि जब मैं दोलों के भी तुम्हारा समय तुम्हारा भागया भी यह बोल रहा है इस एरिया में अगर ऐसा मुम्किन होता तो जो मैं चाहूंगा वो हो जाएगा मैं चाहूंगा कि मेरे पास अथाधन हो हो जाएगा क्योंकि हमारे पास ऐसे को रुपाय कुछ टोटके अरे ऐसा नहीं होता है और अगर ऐसा होता है तो जो व्यक्ति के क्लेम कर रहा है उसने अपनी जिन्दगी में वो चीज़े क्यों नहीं हासिल कर ली जो वो तुम्हें प्रॉमिस कर रहा है देने के लिए ये तो नहीं दिखे पते हैं और यह बात है अभी जी जी मैं इसलिए मैं बूते के जोतेश का ग्याना एक सत्य को जानना अपने करम अपने भाग्ये को जानने और उसके साथ स्वीकृती में रहने का आप सपोस कीजिए एक इंसान है भी टुंटीस में है डेस्परेट है कि लोग क्या करते हैं देखे भाग के से जादा उस समय से पहले नहीं मिल सकता असंबा भई यह कहावत है कि अब बेर को लोग नहीं भी बोला है कि बहुत को अस्ट लोग के जरूत इसलिए इस लिए एक तो पाई बदो और दूसरा जो तुमारा लिखित भाग या उसको समझ करता है कि करियर सेक्सेस अभी तुमाणने लिखी है बात का टाइम तुम्हारा सेकेंड हाफ का मेंट्रिमोमियलाइश के लिए और यह बहुत बड़ी बात है क्योंकि देखो जैसा मैंने कहा कि सप्लाइंड डिमांड का गेम हो गया यह क्योंकि बहुत इतनी जादा है परिवर्तन करने और अगर तुम्हें परिवर्तन करने पर मजबूर करें और अगर तो परिवर्तन करने की मंशा बनाओगे तो कोई सुधारी नहीं होगा जीवन में तो पॉइंट यह होता है कि you have to adopt both the measures practical as well as astrological अब प्रॉब्लम यह होती ही कि people only focus on astrological remedies कि भाई कोई टोटका बटा जीजे कुछ कर दीजे हमें अपने अंदर कोई बदलाव नहीं करना हम जैसे हैं हम डिनायल में रहेंगे हमें कोई acceptance की बाती मत करिया है I don't wanna change myself अब इजी चीवे गोते हैं तभी तभी जो maximum problem जो मंगल से create होती है वो behavioral problem होती है मंगल से 90% behavioral problem है behavioral problems ही है और उसके बाद भी क्योंकि देखो फिर supply and demand ऐसे आती है कि इंसान अपनी denial में जिन्दा है acceptance करना नहीं है real changes लाने की कोई मंशा नहीं है आप ऐसे spoon fed solutions लोगों से पूछ रहे हैं आपको जोची की ज़रुवत नहीं है आप रहा चलते किसी भी इंसान से पूछ लीजे वो आपको कुछी भी बताएगा आप इतने होती है specific वो हम बताते हैं कि इन चीजों में यह यह उपाय काम करेंगे बट वो तब होगा जब कुंडली अनुसार देखा जाए यह भी कि यह हो गया from the context of person who is seeking astrological advice कि भाई पहले अपनी मंशा यह सुधार हो कि I am coming for a real change with a mindset of self-acceptance and moving away from denial in order to seek relevant change in my life अगर यह मंशा नहीं है न तो आप जोतिशी के भगवान आगर कभी आपको नहीं सुधार सकते हैं तो पहली बात तो यह है दूसरी बात होती है कि अब जो जोतिशी है उसका perspective क्या होना चाहिए वो यह होना चाहिए कि भई देखो पहले कुंडली देखो और यह देखो कि यह व्यक्ति क्या उपाय कर सकता है क्योंकि उपाय तो कई तरीके के हैं कई कई कठिन हैं कई सरल हैं अक्सर हम कुंडली में यह भी पाते हैं कि अगर कहें ग्रह कासी खराब हैं दुश्परिनाम दे रहे हैं और जैसे ही सूर्य चंद्र लगनेश नवाभाव यह तो मेजर हैं अगर यह खराब हैं तुम उपाय कर ही नहीं पाऊगे मैं बता दूँगा फिर भी नहीं कर पाऊगे तो कंडिशन क्या होती कि हमने बहुत बार काया है अब तो इतना समय बीत गया लोगों से बातचीत करते करते कि हम सीधे इस पश्ट रूप से बोलते हैं कि भाईया हम बता तो देंगा मैं पता आप करे कराएंगे कुछ नहीं थ तोड़े दिन बाद छोड़ जाड़ेंगे उसके बाद आपका कुछ फॉलो अलो आप नहीं करोगे तो हम यह इस पश्ट रूप से बताते हैं फिर परिस्थिति यह होती है कि कि आगर कोई व्यक्ति कर सकता है कि हां इसमें सुधार आ जाएगा और हमने ऐसे बहुत सारे के कि जिसमें मतलब कई केसे हो तो हमें उमीद नहीं थी कि सुधरेगा बर सुधार हो गया तो परिस्थिति यह रहती है कि यहां पर यह सूरेचंद लगनेश पर डिपेंड करता है वही बोला ना acceptance कितनी है कितना तुम आगे ग्रह तुम्हें कि अब मालो गुरू अच्छा है पर सूरेचंद लगनेश ब्लॉक करें वैठें हम आने ही नहीं देंगे घ्यान को हम आने ही नहीं देंगे धर्म को हम आने ही नहीं देंगे दूसरों के सलहा को हम अपने आप कोई खुदा समझ लेंगे तो फिर कहां से कुछ होने वाला है शनी है अभी शनी के बारे में थो है कि भाई हमको आप कोई ऐसा टोटका बताओ जिससे हम बस कामयाब हो जाए बुलंदियों को छूजाए ऐसा को टोटका नहीं दूसरी बात है कि अगर कोई खराब है और उसकी दशा से आप गोजर रहे हैं और उसे हानी पहुचा नहीं है तो पहुचा के रहेगा उसकी मानहानी हो सकती कोट के लफड़े हो सकते कोई भी ऐसी समस्या है जो विकट हो सकती है अगर वो दशा दिखा रही है कि इस तरीके के परिणाम संभव है तो उसमें उपाये शिद्दत से दी करे जाए तो उसकी नकारात्मक्ता घर जाती है उसका पोटेंशियल डेमेज का र को on Re21 को मैंने मेरे मेरा कुनली में मेरे बॉड़ी के मेकसिमम टाटूस तभी बने थे जब मेरी पुनली में अश्ट मभव में श्रीमंगल की उतिया एक्सीडेंट के सर्जरी के योब चंगरे एं तो उता कि श्रीय में सुկां लगनी मैं है उस चीज़ का बहुत दरवाजे में चीज़ देने आ जाएगी वह घरत दरवाजे में खड़ा हो जाएगा जैसा मैंने कहा आप सबकी कुंडलियों में जो बड़े मतलब ऐसे लोग रहे हैं जैसे मैंने उदारन दिये विवेका नंजी हैं रामकृष्ट परम हंसे इनक वर्ष्वयम मनुष्य रूप में विद्धिमान है साक्षाद महा विष्णु अवतार लेके प्रकट हो रखे हैं तृष्टी में पर अगर आप उनके जीवन को देखेंगे तो वह भी श्रिष्टी के विधी के विधान के अनुसार जीवन जीवन जी रहे हैं बहुत बहु भवान राम की कुंडली में जो है यह योग जितने आ गए यह तपस्वी राजा लिटरली तपस्वी राजा क्योंकि तपने गुरू मंगल और चंद्रमा इसको राजलक्षन योग कहा गया तो राजलक्षन योग क्या है अत्यधिक धारमिक व्यक्ति जो इसके लिए मतलब अगर दोश बना दिये सात्वे में मंगल आ गया चोथे में शनी आ गया परिवारिक वैवाहिक जीवन को खराब कर देगा तो भगवान राम स्वयम इश्वर है पर उनका खुद का वैवाहिक पारिवारिक जीवन सुखद नहीं रहा तो और उसको बदलाव करने के लिए उन्होंने युव इश्वर है पर इसका यह अर्थ थोड़ी ग्रहों को बदल देंगे मन शुरूप में रह प्रेरणा बना के अपनी जिंदगी बढ़ानी है यह थोड़ी कि अब आपने बात की इसमें ना तभी हम जैसे जो एस्ट्रोजिस का रूल आतना देखें मैं आपसे बदाता हूं काफी बार क्या होता था था भच्पन से में उभी घरवाले जब जोतेश के पास लेकर जात आता क्या तू कर क्या रहा है आपकी समस्या क्योरी को कि आप घर की मूल सुभाव के काम नहीं करें अगर वो आपने समझ लिया जीमन को ढ़ल लिया आपने घर का मूल सुभाव समझ के वैसा ढ़ल लिया वह आपके अपना ब्रेंदीशी हो बिल्कुल तो जोतिश इसी आते हैं कि जो हम चाहते हैं वो हो जाए इसलिए उपाए नहीं होते हैं और दूसरा होता है कि उपाए अगर है भी तो कोई नकरात्मक पक्षियदी है तो उसकी नकरात्मक घट जाए इंटेंसिटी डियूसेज बिहेवियर ड़स नोट चेंज यू कांट दू इट तो कंड दूसरी बात यह होती है कि ग्रहों में अगर कोई जो है बल नहीं है मालो एक और चीज होती है कि ग्रह खराब नहीं है कमजोर हो गया है दोनों बहुत बड़ा नतर है खराब है मतलब तुछाड़ दुशमन है दोश बनाया तुखसान देगा कमजोर है पर अच्छा है तो अगर ऐसे condition आ जाती है तो हम कहते हैं कि ग्रह की बल को बढ़ाने के लिए उपाय करे जाएं ताकि वो आपका अच्छा ग्र है तो उस पर सुधार हो और अच्छे परिणाम देखने मिल सके हैं तो दो जगा एक होता intensity बढ़ाने के लिए भी होता है दूसरा intensity घटाने के लिए भी होता है अब शत्रू है तो intensity घटायोगे मित्र है कमजुर हो गया तो बढ़ाओगे अब ऐसे उपाय कहे जाते हैं उसमें कुछ चीज़ें पहनने के लिए भी केस स्पेसिफिक होती हैं मेटल साप रिकमेंड कर सकते हैं जैम स्टोन केस स्पेसिफिक होते दशा बहुत माइने रखती है तब आप जैम स्टोन बताईए हर बार जैम स्टोन नहीं बताए जाते और जो लोग कहेंगे कि भाई अब बढ़ा रहे को अब इसके पावर बढ़ा हैं कि यह भी देखना है कि हम कैसे कुंडली में घ्रहें तब आप रत्न करिये अने था सबसे बेस्ट होते हैं मंत्र में ये कहा जाता है कि हर ग्रह के अब जैसे मैंने इष्टे देवता की बात करें सबसे पहले वह इस्टे सब्सक्राइब बाट को ध्यान में रखते हुए कि व्यक्ति करक्था पाएगा हम ऊसको बहुत लंबी फेरिस्ट पकड़ा दें और नहीं कर सका है सकता तो फिर कोई फायदा लेगे आप एक आदी मंतर करो पर करो धंग से पूरी श्रद्धा भाव से वो इंपक्त देगा और जैसा मैंने का कई लोगों का रुजहानी नहीं होता है अब रुजहान नहीं है तो फिर वही एक होता है कि बेसिक एक आज छोटे मंतर बता दिये ताकि वो उतने तो कर ले क्विए ख़ंजोर हो का तुपाय करने नहीं देगा अभी जी आप जैसे जब आप इसे को मंतर रिकमेंट करते हैं तो उसमें मतर को एक संख्या ड्यू आप काउंट की को सीक्वेंस वी उपताब एक बताते हैं या इसलाए कि आप पस एक माला कु अधिक्तम समय जितने लोगों से हम बातचीत करते हैं बहुत बड़ी जनसंख्या होती है जो की मंतर जाप और ये पूजा पाठ करने में उनको जो है बहुत जादा जिजक होती है या वो थोड़े समय करने के बाद छोड़ चाड़ देते हैं बहुत बड़ी संख्या है इस पहसान तो करनी रहे हैं, आप अपने लिए कर रहे हैं, आप को दवा आपको कल को कोई रोग हो जाए, आप दवा आपको डॉक्टर देगा, आप दवा खाओगे, तो आप ही तो ठीक होंगे, डॉक्टर ठीक हो जाएगा, आप ही ठीक होंगे, आप ही की बिमारी ठीक होगी, आप ही सुद्रोगे अगर आप कहो कि नहीं हम दवा खाके दॉक्टर पहसान कर रहे हैं या किसी और पर फला विक्ति पहसान कर रहे हैं तो यह तो यह तो कोई तर्क वाली बात हुई रहे हैं तो हम यही कहते हैं कि देखो हमने आपको बता दिया हमारा काम बताना था करना आपके बाटा पिता बच्चों के लिए लेते हैं बोलते हम कर ले उनके भीःवश्थ पे हम कहते देखिये अगर इंसान असमर्थ है ऐसी परिस्थिती है क्यों कर रही सकता शारी गृूप से असमर्थ है कोई आदने दिक्कते हैं तो हम कहते हैं कि भाई कोई उसके विहाव पिकर ले बट अगर वो हिस्ट पुष्ट स्वस्थ है कोई दिक्कत नहीं है जानबूज के नहीं कर रहा है तो भीया आपके करने कुछ नहीं होगा क्या कर लोगे ओनर वो इन्डिविजूड है और आपके बेटे-बेटी होने से पहले वो इन्डिविजूड है इस आत्मा ट्रैवलिंग इन बॉड़ी विद ऐल काईड पूर जन्म कर्मा अपन इस टुम्हारे संतान होने से पहले वहाँ एक व्यक्ति है और उसके उपर कर्म लगे हुए है और उसके उपाय उसे ही करने होंगे आपके करने से उतना इंपक्ट नहीं आएगा जितना आप सोच रहें तो हम उनको यह करते हैं सिंपल साधारन मंत्र पकड़ लीजे बैशंकर भगवान का ओम आपके करता तो इतना अच्छा पता है वैसे तो यह स्पिरिचूल सा यह पॉड़कास्ट है इसमें बात लाने नहीं चीए कि अभी कल पर सूथी कि अभी कल की न्यूस ती शाय दे कि यह डेली साइड में कहां पे वो थी उसमें एक फामली थी वो जो जो मेल फिगर थे वर अगर अगर फीक कह रहे हैं पर हम यही कहते हैं कि देखिए अगर उपाये जो होते मंत्र मुक्य हैं कुछ चीज़े पहिनने के लिए होती हैं पर और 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 अगर थोड़े बहुत भी सायक है अगर आप यह कोई चीज़ सिर्फ पहन ले और दान दे दे या कुछ और कर ले और कुछ पढ़े नहीं भगवान से ना जुड़े अपने आपको न बदलने की कोशिश करें अ सिर्फ हमने एक उठी पहन करके जो है हमने सोचा कि सब बदल जाएगा आप बहुत बड़ी भ् लेकिन मैं लास्ट टॉपिक आपको ले आऊं कि यह रेमीडी से ही कनेक्टेड है और जब भी बात रेमीडी की आती है वो आ जाते ऐसे ग्रह पे कि जो मतलब जिसकी रेमीडी मैक्सिमम एस्ट लोग परिशान है और वही एक ऐसे की गेम चेंजर है किसी का भागे पकर जुले पांड कि आपकी नसर है मैं आपसे पूछ हूं तो शनी दे वता इस CTRM माय में तो इसका प्रश निंटर बीडी का शनी का शनी पर पई नाअग ऑसो हो सकता है कि वे करश्ट दायक में यह प्र है ने बहुत ही अच्छे परिणाम जिंदिगी में दे आपको एक पत्प्रदर्शक बन करके आगे लेके जाएं तो दोनों ही सूर्थे देखने मिलती हैं बट उसमें निर्भर करता है चंद्रमा की इस्थिति इसलिए साड़े साथी की भूमी का बहुत मानी गई है तो कंडिशन क्या है कि remember कि moon is your mind mind likes to live in delusions, denial, bubbles हम अपनी कलपनाओं में जिन्दा रहने के आदी होते हैं आत्म प्रवंचना में जीने के आदी होते हैं आत्म अस्विकृती में जीने के आदी होते हैं हमें वास्तविक्ता से कोई ना लेना देना पहले था ना आज है ना आगे होगा अधिक्तम लोगों की दुरभाग येवश यही इस्थिती होती है दूसरी बात ये होती है कि शनी जो कारक है वो कारक होता है वास्तविक्ता का वास्तविक्ता देखो ना तुम्हारी दुशुमन है ना तुम्हारे मित्र है वो बस है वो न्यूट्रल है मुर्कता है तो हम यह कहते हैं कि it's just like that Saturn says कि भाई ये सत्यता है ये वास्तविक्ता है ये हकीकत है आप अगर इसको स्विकारेंगे आप के लिए जिन्दगी उतनी आसान हो जाएगी और अगर आप इसने जितना दूर होंगे जितना आत्म अपनी कल्पनाओं में अपने बुल्बुलों में जिन्दा रहेंगे उतना दुशकर उतना परिशान उतना क्लांत जीवन हो जाएगा अक के लिए तो आप करिश्थिती यह रहती कि यह देगा कौन चंद्रमा देगा तो यह चंद्रमा तुम्हारा मन है आइंड तो मून इस यह दो आप इसके ओपर बहुत लोगों को जो है क्यों यॉवसिटी भी होती और डर भी लगता है हर बार डरने की जरुवत में है इसमें आप अब जी आपको कांट्राइट में बीच में आपको करा इंडिस्टब करा वह सब्सक्राइब पूचेंसे हम बोते हैं कि श्री देवता के वास तंबन शक्ति है तो जब हम बात कैसे राहू केतु हैं राहू केतु कार्मिक है वो क आपको अच्छा कर रहे हैं बुरा करें धीरे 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 कर रहे हैं तो आगमे को संदर कुन का समय तो मिलता है फिर भी आद्पी श्री में मार क्यों भाते हैं उसका रीजन है उसका रीजन पहली बात तो चंदर्मा है ब्कॉस आई सेड ना your mind is not what you can say accustomed to live in reality हम देखो reality कहा है reality ना future में है ना past में है reality present में है present में है वर्तमान में जीवन होता है भविष्य तुम ने देखा नहीं अतीत बीत चुका है अब अगर जो है वर्तमान में वास्त विखता है ना भविष्य में है ना भूत काल में तो वर्तमान में कोई नहीं जिन्दा रहता या तो हम अती दूश्मन है तो आप कंडीशन यह कि Remember Moon is the culprit here Shani culprit नहीं है Shani का तो nature ही वह वो खुद होड़ी कह रहा है कि मैं वह यह नहीं कहता कि मैं तुम्हारा दोस्त मुझा दुश्मन वह वास्तविक्ता को दिखाता है कहता मैं हूँ और ऐसा ही हूँ अब तुम मेरे साथ कैसा डील करते हो यह तुम्हारे माइंड पर डिपेंड करता है और अगर माइंड तुम्हारा मेरे मेरे वास्तिविक्ता के पक्ष में है तो मैं तुम्हारा मित्र बन जाओंगा और अगर मेरे विपक्ष में है तो मैं आपको शेनी का किसमें बहुत श्रॉंग प्रभाव चलता है, मतलगा अली जे शेनी की दशा भी चल रही है, साड़ी सती भी चल रही है, और आदमी को देख के पता चलता है, वे सारे काम धीमे उरकेंज की, हर काम में डिले चलता है, हर काम बतीजी, क्या रिमीडिया पूर? अगा जैंड साटा है, यहां प्रभाव चलता है थूंडश में से शेनी कार omega. यह पार को में वी आधमी आधमी जैंग और रह ऐसा दिखा रहां हमारी जैसा को घुराई है, आधमी जैसा प्रेवर से बार्य चेंड़नाडार्चा कि बिले है नियु इस आपनी गरह में and how we are going to act. Now what is acted, it will generate a action plus consequence. Now that action or consequence, Shani is like an accountant. He will say that this is what you have done. This is the purpose of the purpose. Now this purpose is my hand. I am going to decide the result. So Saturn does not decide the actions. Saturn does not decide the consequences. It decides the collective result of both action and consequences which have been done. That is why it is difficult planet. because it is going to put the actions towards the planet. At least it could be good after the practice, but it could be very good as it could be poor. Here, Shani is New Wave для Вас. If you did상ozza andare out of that planet, You may have done nothing. For now and to someone who stays a tribute player, He will 말씀? Well if possible, Maybe you may share a tribute game. So what is Julie? Claro üBest. न्याय का अर्थ धर्म का अर्थ ये है कि हम न्याय के आधार पर धर्म की इस्थापना करें लॉजिक के बेसिस पे जस्टिस दिया जाए वो शनी है तो that is Saturn and that is why it is hard because शनी हमको हमारा आइना दिखाता है तुमने जो कर्म करें दुनिया से मूँ चुरा लोगे अपने आप से कैसे चुराओगे खुद को तो पता है क्या करा है तो condition ये कि शनी ये कहेगा कि ये तुम हो ये है तुमारा आइना ये है कच्चा चिठा ये देखो तुम अब ये तुम हो तो ये इसका परिणाम है ये फल सोरूप ये मिलेगा अब जैसे हो इसका ये फल है अब इसलिए शनी से क्योंकि भाई इससे क्या पतच रहा हूं अपना ही चेहरा नहीं देखना चाहते है हकीकत से मूँ चुरा के घूम रहे है इसके लावा शनी क्या है शनी दिखाता इसके लावा एक और चीज वो वास्तिवित्ता का पक्ष तो बता दिया दूसरा है जो आप कहते है देरी तो आप उनके केस में देखो अमिताब बच्चन जी के केस में कुम्ब लगन है शनी केंदर में है चौथे भाव में है विर्षब में है राशी बहुत अच्छी है तो condition wise शनी is excellent, very favorable he became अमिताब बच्चन in सैटन महादशा which is started from 1971 in his case तो condition is that शनी हर बार आपको नुक्सान दे जरूरी तो नहीं तो हम ये कहते हैं कि आपको ग्रह देखना है दूसरा अटल भिहारी बैट पही जी लगन में तुला में शनी बैठे है अगर चंडर्मा अच्छा है और अगर और दूसरा सबसे बड़ी बात आप सही पत्थ पे चले क्योंकि शनी देखो क्या है एक चीज हमने बहुत गौर करी है अब जैसे शनी राहू है शनी राहू का योग अच्छा नी बानते हैं श्रापित बानते हैं और लोग कहते शनी वाद राहू बोलते हैं कुजावद केतु शनी वाद राहू कुछ माइनों में है हकीकत में शनी वाद राहू है ही नहीं तो कि शनी के जो गुल है वो राहू में तो होते ही नहीं है शनी धर्म का न्याय का कर्तव निश्टिता का इमांदारी का धैर का परिश्रम का इनका का अनुशासन का ग्रह है, न्याय व्यवस्था का ग्रह है, राहु उल्टा है टोटल, राहु भरष्टाचार, अनायतिक्ता, अधर्म, अज्यान, इनका ग्रह है, कहां similarity है दोनों में? एक चीज होती है कि शनी जो है, वो राहु के साथ तब खराब हो जाता है, अगर ख कुम्बलग ने चौथे में दस्वेवा में शनी राहु वरिष्चे का, अल्टिमेटी में एक्स्रीम करॉप्शन लेड़ तो कंप्ली दाउनफॉल है, अब आइसा है, वो भाग गया हो अलग बात है, बट जिन्दीगी पर की हिजदत खतम, एपसकॉंडर भगोले की तरीक इट रुइंड तो शनी आज नहीं तो कल तुम्हें खाएगा जरूर, यह नहीं हो सकता कि ना खाए, अगर खराब है, तो वो भले ही अवाइज दावेदी गत्विदियो में ले जाए, बट वो उसका खामियाजा जरूर देखो कि शनी को कारावाज, डंड का कारक माना गय आज नहीं तो कल अधीक से याद नहीं है बट इसमें पैबलो एसको बार उसकी कुंडली में भी एगे, अशनी राहू? मार साधन राहू, यह बार को बीचियों है को बीचिक शनी कॉठिक्ला हूंस प्राइज आपके पार लंबे समय टिकतीती है तो आते जो आज तक बरकरार है, उसमें व्रिद्धी हुई है गिरावट ने आपने अमिता पचन जी का एक्जामपल लिया उनको देखिए अभी वो शाइद एटी टच कर रहे हैं और अभी उनका है फिटनेस कहते हैं अभी भी सेट में शूटिंग जब होते हैं स्केजूल में वो सबसे पहले पॉस्टी अगर आपको शनी से कुछ चाहिए न आप विनम्रता पकड़ ली दिये क्योंकि शनी सबसे बड़ा दूश्मन किसका है सूरी का सूरी किसका अगर अच्छे परिणाम चाहिए तो अहंकार में मत रहिए वो आपके अहंकार को तोड़ देगा शनी अपना एक होता ना परस्नल एजेंडा बना लेता है कि भई अगर वो किसी ऐसी सूरतों में है कुंडली में कि इस नॉट गुड एंड इस परस्नल एजेंडा तो मेक यू रियलाइज यूर लिमिटेशन वलनरेबिलिटी इन सिक्यूरिटीज एन इन सिग्निटिकेंस तो वो आपको ये हडिकत में यकीन करवा देगा दिखा करके कि बहुत हवा में मत उड़ें आप प्रकृती के आभी आगे अभी भी बहुत कम हैं कुछ भी नहीं हैं एक्सेप्ट करने की जरूरत है आपको कि अभी आपको बहुत कुछ नहीं आता और विनम्रता को स्विकार है तो जो व्यक्ति पहले से ही विनम्र है जो व्यक्ति पहले से ही करमत है जो व्यक्ति एक्सिलेंस के पीछे भागता है जो व्यक्ति कर्म करता है बहुत ज़्यादा फल के लिए नहीं जो है परेशान है और Other people say, वह कितने उनकी लोग तारीफ करते हैं, वह हमेशा ही कहें गे नहीं, हम इतने बड़े नहीं, यह बड़े नहीं, He is. But he, और वह देखो, वह वह फेक नहीं है, क्योंकि आप कितने दिन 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 करोगे, 1880 साल तक फेक करोगे क्या. वाटीम वाटीम आप्सी हार थे स्टार्डम तो राजी उसके पास भी था कितने बड़े बड़े आट्रीस भात्रीज भागर अमेपा पच्छी इसन डिफर लीगार गटाइड मेरे शीजन एक राज पर चौछ कम या उसे सुधारने की और काम हो वाज भी कहते हैं कि हमें बहुत कुछ चीखने को है तो इतने नाम कमाने के बावजूद भी अगर वेकिन कहे रहे हैं, तो समझे कि कोई तो कारण होगा, हम किसी से कोई प्रेरना तो ले सकते हैं, तो अगर कोई व्यक्ति कहे, बहुत से लोग होते, जा तो कुछ किया ही नहीं होता है, और थोड़ा बहुत कर लिया होता है, तो आपने आपको खुदा समझ लिये हैं गल्ती से तो समझ जाए पतल का समय है आज नहीं तो का अभी जी मैं बोलूगा आपसे कि अगर आपको ग्रह और देवता को को मैं एक बात बोल पर देखें कि अगर हनुमान जी का जो डोबेन है ना हनुमान जी का दोबेन लोगों ने सिर्फ सुरक्षा से रक्षा से उससे रखा है मैं इसाँ हनुमान जी का सबसे बड़ा गुर्ण को जो है जो अपने भक्तों में डालते हो है डेवोशन का जिसे और refers to मिर्षा और पर और कि लिएक अफ्लेए एंगी अजिए आपकर जान करणें कजे तो शरी वाति व तो वो तो आपको ऐसी जगह ले जाएंगी कि फ़र्द आपके लोग आपके इसाल बिलकुल और शनी की देवी कौन है मा काली काली मतलब जिनका काल पर कंट्रोल हूँ तो शनी क्या है एपसलूट रियालिटी जब मैं बात कर रहा हूं तो कौन एपसलूट रियालिटी टाइ में लाइफ लीट कर रहा है है टाइम ही तो देख रहे हो कुन त dobrat whether अंट्रोल काली काली जो काल के परहे हैं उसकी पूझा करो अब यह नहीं होगा कि काल तुम्हारे ले कि परसनल स्केल पर घटना करम घटने घटेंगे पटकाल के ऊपर जाने कार्थ क्या है कि हम इतने गहरे उतर चुके हैं सेल्फ रियलाइजेशन में कि अब हकीकत में कुछ भी हो इतना हमें इंपक्ट नहीं पड़ता यह चीज शनी है तो आगर देखिए शनी बहुत अच्छ बढ़ को बाग बाग उबामा लगन में लगन में तो आग अच्छा शनी पुपलिक सर्विस का ग्रह और शनी पॉलिटिक्स की ले जाता है समाथ सेवा जन का ल्यान के लिए पादा सेवा सुर्य तो यह तो जनता का जो राज है वो शनी है और के अन्राव साब बोलते है कि शनी को आप जरूर कोई शनी किया है शनी को भिकारी माना गिया है शनी इस बेगर आप तो में एलेक्षन अगर लड़ना है तो तुमें लोगों के वोट भीक में मांगने पोलेंगे वाबा वोट दो और रहाम कुर्सी ने पर दे तो यहां क् आप देखो शनी जैसे मोदी जी है वरिष्चिक लगन दसवे भाव में शनी शुक्र सिंगराशी में एक्सिलेंट कॉंबिनेशन फॉर पावर वेर परसन एक्चुली हैस मोटिवेशन तू सर्व पब्लिक क्योंकि शनी का सिंग में आगर उनके केस में इगो इस लेविल प सिरियसनेस है वो डेडिकेशन वो एक गोल है कि मेरा अगले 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 हमारे सेशन होगा ना उसमें प्रॉपर रेफरेंश चार्ट कूब दिखे आज क्या था मेंको ब्रॉडर ब्रॉडर जो टॉपिक्स के ना वह आपसे व्यू लेते गे उनको टच करते बादे और स्लाइड के साथ हम प्रॉपर उस एक टॉपिक के कोर पे जाएंगे अब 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 जी थांस अलोट मैं यह वीडियो हम दोने अपने चानल में रिस्पेक्टिव ओडियंस का शेट दरेंगे आपने जो भ्यान दिया है जो आप से मेंको इंपूर्स मिलिया आपने कैश देवता का छोंगे कॉंबनेशन बता आपके मेंको ऑपिर इंपूर्स ती यह सारी चीजें में इसे आपने मैं एनालेस्स में अपने इसटेई में एपने अपने स्टेजिस मैं अपने कंसे तो अलगी होगी थोटे से वह सीरियस गंभीर थोटे से इंट्रोवर्ट से भी लगते हैं पर आपने रिस्पॉंड करा रिखी इश्वर में जहां हमारी कॉल होपा है तो आपके हमारे प्रयास से अगर यह हो पा रहा है तो बस भवान की दया है अशिरवाद है बिल्कुए बिल्कुछ है इसके बाद अगला आपको अगर कोई ऐसे विशय हैं जो दर्शक हमारे जो देख रहे हैं अगर आपके भी कोई स्पैसिफिक कोई है जो आपके क्वेश्चिन्स हों मतलब नॉट परस्ट पर्सनल क्वेश्चिन्स एक टॉपिकल क्वेश्चिन्स जिनको लेकर कि आपको लगे कि विश्या में बहुत सारे विशे धूंडे थे अभी उनमें से कुछ एक लिए हैं और आगे इसको विस्तार से एक एक करके लेंगे तो और भी गहराई से लोग समझ सकें बस यह एक प्रयाज है बिल्कुल दुब अभी जी बिल्कुल जी थैंक्स लॉट मुझे लगणा आपकी वोईस तोरा इंटरेनेट का देनेशन लूस भी हो रहा है पर जो भी हमी सारा अमरा इंट्रोड़क्शन हो गया आप फॉर्मल सारी बात होगी मैं आप से बस अब विदा लेना चाहूंगा थ क्या सुए तो आप मेंसलर्ण भीजी जैनल में भागवर देनेवा धिकशन था था थी एक।